शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें वक्र तुन्ड महाकार सूर्य कोटी सांप्रवा निर्विग्नाः पुरु नेवा सर्वकारेशु सर्वरावाराई श्री महागन पत्ये यूं तो जिन्दगी के सफर में कई आंधियों और तुफानों का सामना करना पड़ता है लेकिन इस मासूम और अनात बच्चे के जिन्दगी में एक तुफान और भी है और वो तुफान है इसकी मजबूरी लाचारी और अकेलेपन का हैसास अमन फादर बेट तुम यहां अकेले क्या कर रहे हो फादर सब बच्चों से मिलने या उन्हें लेने कोई न कोई जरूर आता है लेकिन मुझ से मिलने या लेने कोई नहीं आता क्यों क्या मेरे इस दुनिया में कोई भी नहीं है है ना मैसान, जिसका इस दुनिया में कोई नहीं होता न, उसका वो होता है अरे, बॉल देना, अरे यह तो लंगड़ा है, यह कहां से देना बॉल दे ए लंगड़े सुना है नहीं देता, क्या ? बॉल दे यह तो लंगडां ही नहीं बहरा भी है यह ऐसे नहीं माने गा, फिर कैसे माने गा अब चरा चलके तो बता मैं बताता हूँ, लंगडां बोलता है, महरां बोलता है थैंक यू दोस्त तुमने मेरी बहुत मदद की क्या नाम है तुम्हारा आकाश वर्मा और तुम्हारा नाम क्या है अमन आचे आकाश और अमन दोनों दोस्त हैं अमन इंसे अमन आमन आमन या को दो मिखने की हो यह वहाग क्या होग ओअ तो Kommunen से क्या लेना है तुम काऊना अरे तुम्हारे से उसे में किया आए द्स बेसे आली बोली ही मुझे बहुत पसंद कर रहे होैं यह मेरे लिए थी मैंने खाली, यह तेरे लिए तु खाले अरे, छोड़ो, छोड़ो, क्या कर रहे हो, जब देखो कोई OTC भी आरकत करते रहते हो, कोई देख लेगा तो? देख लेगा तो क्या होगा, उससे भी इजाज़त माग लेगे? क्या है शरीमान देखने वाले, क्या हम अपनी इकलाओती पत्री से प्यार कर सकते हैं? क्योंकि इजाज़त मागने के तो हमको आदत सी होगी है करें से प्यार के जाधत शाधी करने की लिए तो मारे मवाब से जाधत फेरे लेने के लिए पंडीजी से जाधत और एक साल जाधा मुझना से बाई में डाल कि रोज़ प्लना पड़ता था कि मारा सोजाई को म हम आद जा सकते हैं अहे शादी से पहले जब नए नए मिले थे तो ऐसा लगता था जैसे मुझ में जबादी नहीं है जाओ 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 और अब सौत होते एक तरफ और तूम एक तरफ तो ते नहीं तो कौन कहेगा कि तुम सेट राजी वर्मा हो वर्मा इस्टेट के मालिक और एक बारा साल बच और वक्ते दी, अखार, ये मेरा जिगरी दोस्त,मन तरफ पार से आखर जेट। एलुटी, एलो उंकल, कहा रहते हो तुम बैटे। क्या करते हैं तुम्हारे ममे डैडी। मेन दुनियामे कोई भी नहीं, मैं फादर डीमलो के पास रहता हूं। नहीं डाडी है जूर बोलता है इस दुनिया में मैं इसका हूं मैं है फिरे जिसके तुम हो उसके हम है हम ऐसा कभी मत कहना के तुम्हारा कोई नहीं है तुम्हारा क्भस्थरण मैं हुआ है वहां कि अधिरे ख्या संदोस तुम्हारा कोई डत कि दुम्हारा के दोस्ट। दुम्हारा कि कित शुम्हारे.ka को शिसो बाद स info time here । ब송ल झनोनια है मैं इसन ऑड हा happens and next time time. युम्हारा कोई पनिया दů salt achieving writing artsy дома is a very long guitar focused. अकाश दैड़ी दैड़ी अमन को साथ नहीं लाए उसने आने से इंकार कर दिया इंकार कर दिया अरे कहा जा रहे है तुम नहीं कमला जाने दोस्ते जो कम हम बड़े नहीं कर सेके वो अकाश का प्यार कर दिखाएगा बोल तु चलेगा के नहीं चलूंगा बबार चलूंगा कर दो कर दो कर दो सबस्क्रा इंकार का जाने से अबरा बड़े कर दो कर दो कर दो कर दो कि यह अ कि अधिन गए अधिन गिर गई जोड़ रहा हूं जोड़ बता दो एक असमसे अगर आप यह क्या कर रहे हैं मैं मैं मेरी का थनीच कि वह दूड़ रहा हूं ये क्या हो रहा है ने इसकी चवनी किर की मेरी अठेनी किर की हम लुग वो ढूंड रहे थे अच्छा अब तुम दो बाहर निकलो मैं ढूंड के देती हूं चलो उठो तूम पहले उठो चलो तू बाहर निकल पिडवाएगा किसी दिन आउ बाहर छोटे मिया तो चोटे मिया बड़े मिया भी सुवानALLah मैं कायका सुवानALLAH मैं तो बिल्कुल माशाबला हूं सब तेरी वजयस तेरी वजयस मुझे गालिया हम पढ़ रही है मेरे और जासे आपको गाली नहीं पढ़ी, आपकी और जासे मुझे गाली पढ़ रही है बताओ यार एक्सिलेंट अमन ये इतने सारे कप ये शिल्ट तुमने अकेले नहीं जीते हैं I'm proud of you, कमाल कर दिया तुमने इसमें कमाल की क्या बात है बाबा ये तो आप दुनों के आशिरवात का नतिजा है अमन, तु तो हमेशा ही कमाल करता है मगर अपने इस नालाइक बेटे से पूछो, ये क्या लाया है क्या बोला, क्या बोला तैड़ी मुझे मालूम था, ममी मुझे से यही सवाल करने वाली है लेकिन मैं खाली याद थोड़ी आया हूँ अगर अमन कप लेके आया है, तो मैं प्लेट लेके आया हूँ ये देखो, आप बोलो, आप बोलो, देख लिए अपने नवनी हल बैटी के कर तू अमन कप लाया है और ये प्लेट आज कहा जाएगा तू बच्ट लेका अरे समझाईए, 24 साल का हो गया हूँ जाने तो 24 साल को गया, आज के लिए इतना काफी दोबारा खलती करें तो इसी को माना मुझे नहीं है ये लो प्लेट और चाले करें ये नहीं सुदरनवाला यार तू अपने साथ मुझे भी पिटवाएगा देख लिया, आपके लाड प्यार ने इसे कितना बिगड़ दिया है तैड़ी, आपका राइलाओ मालूमें सीदह कड़ारे, लाड प्यार से को बिगड़ता है क्या प्यार तो हम भी तुम से बत करते हैं, तुम बिगड़ी ही क्या चाप, बच्छे कड़ें शर्मक क्या वे, असली क्या बात है, हमान तो ऐसे ही थैंक यू वर्मा कंस्ट्रक्शन्स के वफादार और होनेहार मुलाजमो आज, मैं आप लोग ये मुलाकात अपने बेटों से करवाता हूँ यहें, अमन, अमन वर्मा और यहें, और मैं हूँ आकाश, आकाश वर्मा अच्छा आपी बोल दीजे, बचा क्या बोलने के लिए मैं बोली गया क्या बोलना था, खेर, तो मेरा कहना यह था कि जिसराज तक आप लोगों ने मेरी हिम्मत बढ़ाई है कंपनी की बुनियादों को मजबूत किया है आज के बाद, इन दोनों कभी उसी तरह साथ दीजेगा थैंक यू बेरि मच आईए, यह रहा वर्मा कंस्ट्रिक्शन का आफिस कैसा है? अच्छा है, बहुत अच्छा है लेकिन मैं यहाँ पर बैठके क्या करूँगा? क्या करूँगा मतलब? सामने टेलिफून है, हाथ में उंगलिया है, शेहर में लड़किया है, खुमा तेरो और बस परमिशन गांटे? अरे, बिल्कुल यूर अरे, आप यूर अरे ले ग्रीटेस डैट इस वर्ल्ड अच्छा? आज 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 अरे विश्वास के साथ कह सकता हूं कि वह आप दोनों से पढ़कर नहीं हो सकते हैं अज अच्छा क्या कर दिया हम लोग उने? बाबा, इस लावारस को आपने अपना नाम देकर जो इससती है, वो ऐसा ऐसान है, जिसका कर्ज में जिन्दिगी भर नहीं उतार सकता कर्ज? हमारी प्यार को कर्ज कहता है नहीं बाबा, मेरा मतलब है कि यह कर्ज, लेन देन, एहसान, ऐसा तुम क्यों बोलते हो, मैंने तुम्यों और आकश में कोई फर्क नहीं समझा है समझा है, मुझे ब्योकूफ और इसे विद्वान यह ब्योकूफ सही समझा है नहीं चली जी, वो गाड़िया सबके पार्टी में चलना है, मगर आप कहीं नहीं जाएंगे है आप कहां जा रहे हैं इन से मिलने यह क्या है यह लिस्ट लड़कियों की बाराव बजे रीटा, दो बजे सीता, चार बजे मीता, छे बजे सीता, गीता, पता नहीं कुछ है और आट बे जब घर पर आओ, तो मेरे बाप ने मुझे पीटा देखो, यह तेरी लिस्ट ने मेरे दिमाग को खराब कर दिया है अच्छा अच्छ तुमें चलू, देख, आज ऑफिस का पहला दिन है हाय वो तो है अच्छ तुमें चलू, अगर बाबा का फोन आ गया तो ओ, फिर तो गारबरो ज़ाई या अच्छ तुमें चलू, देख, अगर तेरी जरुरूत पड़ गई ऑफिस में तो अच्छा तुमें चलता हूँ अच्छा तुआप चलिया चलो? ओक तुमने प्यार से देखा जबसे मुझे मेरा दिल पे खरार हो गया पहली बार मिले हैं मिलते ही दिल ने कहा मुझे प्यार हो गया तुमने प्यार से देखा जबसे मुझे मेरा दिल पे खरार हो गया कल तक जिसके सपने दे आज वो मेरे साथ है मुझे को अब ये रोश नहीं है ये दिन है के राख है आशिक तेरा दिल है मेरा करता है ये आशिकी तु है चंचल शोख खसीना तु है मेरी जिन्दगी तेरे प्यार में जानम मेरा हर दिन हर पल कुल जार हो गया तुमने प्यार से देखा जब से मुझे मेरा दिल बहरार हो गया पहले बार मिले हैं मिलते ही दिल ने कहा मुझे दार हो गया छोड़ सारी शर्म हाया तुम प्यार से भी कुछ खाम लो ऐसा मौका जाने मत दो मेरी वाहे खाम लो हर सीने की धड़कन मैं हूँ हर दिल मुझे पे है सिदा लेकिन मेरे दिल को भाई जालिम तेरी ही अदा दिल पे आज हमारे अब तसनम तेरा उतियार हो गया तुमने प्यार से देखा जब से मुझे मेरा दिल बे परार हो गया तहली बार मिले है मिलते ही दिल ने कहा मुझे प्यार हो गया मुझे प्यार हो गया दिल कश आखे निखरा चहरा शीशे जैसा है बदन ऐसे चम के रुप तुम्हारा जैसे पानी में किरन शहरोगी इन गलियों में है चर्चे तेरे नाम के इतने सारे हुसन के जल्वे त्यार बिना किस काम के मुझे को गले से लगा लो जान जाना मेरा दिल बेजार हो गया तुमने प्यार से देखा जब से मुझे मेरा दिल बेखरार हो गया पहली बार मिले हैं मिलते ही दिल ने कहा मुझे प्यार हो गया सुकून दिल तेरे दीदार से हासिल हुआ है मुझे अमन आगया सुकून हराम करने वाला यह मुझे आना अब यह मुझे प्रसत मिल गई जनाब को अब तोरा सा वक्त मिला है मेरी मेंड का डालिंग के लिए चला यार नहीं यार मैं बहुत थक गया हूं बहुत नील ना रही है तू जा अजीब दोस्त है तुम्हारा क्यों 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 हमारे साथ क्यों नीदा रही है ना वो थका है ना उसे बिल्कुल नहीं वो तो खुबस्रोत लड़कियों से मिलोग दू भागता है वो कल्यूक का विश्व मित्रा है और अगर मैंने उसकी तपसिया भंकर दी तो तो फिर मेरी तरफ से तुम्हें अगर तुम्हारे दोस्तों को पाटी है यह क्या है वो तस्वीर है नहीं देखिये इस वाट मैं बीजी बहुत हूं और आकाश भी नहीं है मुझे पता है पर मैं क्या करूं जब से तुम्हें देखा है तुम ही तुम्हें निगाहों में देखिये आप मुझे गलत समझ रह मुझे इन बातों में कोई दिल्चिती नहीं मुझे मालूम है कि तुम्हें स्कल्यूक के विश्वमित रहो पर मेरा भी नाम मेंका है और मैं यहां तुम्हारी तपस्या भंग करने आई हूँ देखिए क्योंकि आप आकाश की दोस्तें इसलिए इज़त से कहता हूँ आप यह से चली जाईए और अगर मैं ना गई तो तो मैं आपको बेज़त करके यहां से भार भीज़ा दूँगा आप ऐसा नहीं कर सकते तुमने क्या समझ रखा है मुझे तुम जैसी सुसाइटी गर्ल्स के लिए मेरे दिल में कोई जगे नहीं आइंदा मेरे पास आने की कोशिश भी मत करना अरे तेरे पास तो मेरी जूती भी नहीं आएगी कभी आइने में अपनी शकल देगी है मैं तो श्रक कर शिकार बन रही वना तुझ जैसे आत्मी को तो कोई हमदार्दी की भीग दे सकता है लेकिन प्यार नहीं अरे तुमुझ जैसी खुफसत दर्गी को दुद कर रहा है शाद इसलिए तो भगवान तुझे एक पैसे बेकार कर दिया है और अगर मेरा बस चले तो मैं तेरी दूसरी भी टांग तोर दूँ तू सिर्फ अपायजी नहीं दूसरों की टुकड़ों पर पलने वाला बिखारी भी है अपायज कहीं का मैंने उसका दिल जीतने की शर्ट लगाई थी दिल तोडने की नहीं तुन्हें मेरे जिक्री दोस्की बेसा दिखिये मैं तुझे अकाश यह क्या करा तू अगल हो गया गया ले जाओ इसे मेरी नजरों सामने से मैंने का इससे पहले कुछ हो जाए तू चल यहां से मुझे माफ करते हैं मैंने का कुछ की की सिजा मिल गई इसमें तेरा क्या दोश है यह तो मेरी जिंदीगी का वो करवा सच है जिसके साथ जीने की आदत सी पढ़ गई मुझे यह वक्त बताएगा के मैं शोलव हूँ या शबनम आंसू हूँ अभी वक्त की पलकों पे रुका हूँ वाह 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 कसम शायरी के इस उम्र में यह सोच यह गहराई यह उठान सच आपसे अशकरता हूं आपकी शाइरी का हर लवस वाह सीने में नश्तर बनके उधर चाता है लेकिन एकिन मेरी समझ में यह नहीं आता लाकों का महभूब शायर होने के बावजूद आप जिनभी क्यों है क्यों थे नहीं डुनिया को बतला देते कि लोगों के दिलों में सागर की मौज बनके उठने वाला सागर कोई और नहीं है क्यां यह मुझ से नहीं होगा इते इस राज को राजी रेने दिजिए अफे fak gur अनिय सहाब मैं अपने जजबात को दुनिय के कोने कोने तक पहँचाना चाहता हूं लेकिन लेकिन दुनिय के सामने आने से डरता हूँ मा बाबुजी आकाश ने कहीं मेरे शायरी में मेरे दर्द को महसूस कर लिया तो उन्हें बहुत दुख होगा कहीं उनको ऐसा ना लगे कि मेरी परविजिश्ट में उनकी तरफ से कोई कमी तो नहीं रह गई अनिसाब मैं उनके लिए अपनी जिन्दगी तक दे सकता हूँ लेकिन उनने दुख नहीं दे सकता मैं अपनी ले नहीं उनके लिए चीता हूँ अनिसाब वाह मनसा है वाह आप एक अच्छे शायरी नहीं बलके इंतिहाई अच्छे इंसान भी हैं पसम शायरी की आप मुझे शर्मिन्दा कर रहा है निसाब आप तकल्ब से काम लेते हैं अमनसाब आपकी हिदायत के मताबिक आपकी किताबों से कमाई हुए सारी रोयल्टी मैं फादर डिमैलो के और फ्रेंच में भेज देता हूँ ये कुछ लेटर्स हैं और आपके फैन मेल हैं बाकी तो यूही है लेकिन ये बहुत एहम है ये कोई जबरदर्स आपके मुरीद लगती हैं हमेशा आपके गीतों के आपकी नजमों के फर्माईश करती रहती हैं और इनका नाम है मुहतरमा पूजा हम इनकी फर्माईश को ज़रूर पूरा करेंगे कसम शायरी की कसम शायरी की कसम शायरी के बहुत बहुत प्यार करते हैं तुम तो सनम कसम शायरी लेला कसम शायरी लेला खुदा की खासम बहुत प्यार करते हैं तुम को सनम बहुत प्यार करने कि तुमको सनु हमारे वजर है तसवर तुम्हारा हमारे वजर है तसवर तुम्हारा तुम्हारे बिनाद नजे नगवारा तुम्हे यूही चानेगे जब तक है दम बहुत प्यार करते हैं तुमको सनु बहुत प्यार करते हैं तुमको सनु सागे के पाहों में मौजे है जितनी सागे के पाहों में मौजे है जितनी हमका भी तुम्हाबत है उतनी के ये पे परारी अब होगी कम बहुत प्यार करते हैं तुमको सनु बहुत प्यार करते हैं तुमको सनु कसम चाहे ले लो कसम चाहे ले लो बहुत प्यार करते हैं तुमको सनु बहुत प्यार करते हैं तुमको सनु सागर सहब आज आपकी नजमगाकर जो शोहरत मुझे हासिल हुई है उसके असली हगदार आप हैं क्योंकि ये आप ही के अनमोल खजाने में से थी इनाम लेते हुए खीची हुई तस्वीर उसकी कटिंग आपको भीज रही हूं और आपके लिए एक तौफा पूजा तुम्हारा खत मिला पढ़कर खुशी हुई बादे के मुताबिक तुमको अपनी नई नजम भेज रहा हूं उमीद है तुम्हें पसंद आएगी अगर ना पसंद आए तो हिचकी जाना नहीं कोशिश करूँगा कि और अच्छा लिखूं सागर सागर साब मुझे और मेरे घर में लगे खाली फ्रेम को आपकी तस्वीर का इंतजार है पूजा अरे तुम मुझे जैसी खूपसद लड़की को धुद कार रहा है शादी सी लिए तो भगवार ने तुझे एक पैर से बेकार कर दिया है और अगर मेरा बस चले तो मैं तेरी दूसरी भी टांक तोर दू तू सिर्व अपाय जिनिंग दूसरों के टुक्डों पे पलने वाला पिखारी भी है मेरी खुशियों के सागर मेरी कलपना के सागर तुम्हारा लिखा हुआ हर शब मेरी धड़कनों को और तेज कर देता है मोतियों में पिरूई हुई तुम्हारी नजमे मेरी जिन्दगी है भगवान से प्रात्ना है के तुम लिखते रहो और लिखते रहो पूझा आज चैरता को स्याद़ ही चमक रहा जनापका कुछ गरबड़ Most गरबडय नभजटा यह लगता है आप भी मरीज इश्क हो गए अरे तेरे होते वे मुझे सब कुछ हो सकता है इश्क नहीं क्यों क्यों कि इश्क का तो सारा ठेका तूने ले रखा है बात तू मुझसे कर रहा है और नजर उस सामने वाली लड़की पर है क्या बुम्बील की तरह चिकनी लग रही है मज़ा आगया अरे मज़ा तो मुझे भी आएगा जब साथ बैटा पहाड तुझ पर तूटेगा तूपाड तूटने की बात कर रहा है मैं तूझे गले लगाने की सोच रहा हूं उस पहाड को उसकी कनिया को छोटी पहाडी को पिटेगा पिटा आज तू बहुत पिटेगा और अगर मैंने उसे गले लगा लिया तो ये बिल्द तूपे करेगा वर ना मैं ठीक है ओके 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 देखते जाओ तूपिंग ये तूपिंगे तो जबान उच्छा है हां तके मने कार मलवाने चे इस वरे इंपोर्टन हाइँ आइँ अच्छ बास तूपरेश्टन सुपरेश्टन अँ प्लाइंड उट निक्रा जोओ जल्दी आने भीचार ने बात रूम लेजा जोओ वह बचारो, वह ब्लाइन्ट. क्या काम से? वह भाई, जी? चल्दी से खाना लेआ, नहीं तो मार खानी पड़ेगा. यह सर? वह बचारो, पटेश ब्लाइन्ट. वाट पिटी? यह नहीं जोईने, यह पर राच्छ्री नो दोस्थे पिच्च्चर यादाय। यह एक बिचारो लंग रो दो बीचारो अंदो. कोन अंदाय है मेटम? पहली टेबल पएथास थे चुक्रा? वो तो आकाश वर्मा है, लड़कियां पटाने के लिए कुछ भी बन जाता है अमन, अमन ओ, जौन बो, मने मुट्धू बनाई अब जौन एनके वो लेसन से कुछता है लेडिस और जेंटलमन, बॉइस और गर्ल्स, कम अलॉग, फालो में वर्मा जी, बिजनेस की बात छोड़ो, कुछ घर की बात करो, बच्चे-बच्चों की बात करो अरे, मेरे बच्चों की क्या बात है मेरे बच्चे तो ऐसे एक हीरा है, दूसरा कोहिनूर हीरा है हीरा और कोहिनूर हीरा? मालूम कैसे पड़ेगा? क्या कि कौन सा हीरा और कौन सा कोईनों लगी रहा है तो खुदिस उनों और फसला कर लो अब मिसाल के तुर बैमन उसको देखते है फसाद भरे मन में अमन च्छा जाता है बात करता तो ऐसे लगते है जैसे मुझत गुलाब के फूल ठोड़ रहे हूं वर्मजे तो फ़र आप फुलो की दुकान क्यों नहीं खोल लेते है मेरा जूतों की दुकान खुलने का भेरादा जगा नहीं मेरी तुमारे सर पर खोलूं नहीं आप नरज मत हो जाएए और फिर दूसरा बेटा आपका आकाश तो वर्मजान के नाम को अपने नाम की तरह आक हां, मतलब सारी जिन्दिधे सबसे आगे डॉड़ता रहे हा अभा एक बुढ़ जी इंटा भरज आगे फो डॉड़ता जाएगा सरा जबना उसके पूचे भागता जाएगा व आगे भागता जाएगा लोग इसके पीछे भागता रहेंगा भागAK कि यह तो सब्सक्राइब कि गोड़े कि तरह भाग रहा यार यांगे भाग रहा पब्लिक पीछे भाग रही है आयो रभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभाभा तैक्सी नहीं जाती तो रिक्षा केसे जाएगी क्या हुआ इनको वो मार खा रहे मेरे को नीचे उतार दिया पेर पकड़े के रहे हैं तुम्हारी हालत दे कर मुझे शरम आ रही है मेरा मन करता की जाकर नुब मरू है तुम्हारी आवाज आपने के सारी है एए, क्या है? क्या है? क्या है? अरे मैं तुझे डांट रहा हुआ तु फून में बात कर रहा है फुरण बताओ कोई इजत ही नहीं अरे यह बताओ कहां से बटाओ तु कहां से आया मार खा के यह आपके समझ में याएगा वो एक दोस्की fancy dress party में गया था वहाँ पर बेवकुफर ने मुझे फकीर समझ लिया अचे सुनो जी मैं शकल से कुछ जादा बेवकुफ नदर आता हूँ नहीं इतना नहीं क्या? क्यों क्यों? क्यों क्यों? क्योंकि लोग बेकारे को भीग देते हैं अंडे, पत्थर, डंडे और ये टमाटर से नहीं आता है अरे आपके सुपरे चला? इसलिए कि ममा से घुजर रहता मैंने खुद तुझे मार खाते में देखा है वाँ धन्यो हो आजकल के पिता बेटे को पिटते देखा और बचाया भी नहीं मैं तुझे बचा हूँ अं जी ताकि पब्लिक तुझे छोड़के मुझे मारा खुरू कर देती वही दस बारा हाज जमाने थे क्या मजे कुल्फी समझत रहे थे क्या है दस बारा जमा देते जमाने जमादे आया मा लगता अंदर का बाप जागा है क्या फरक पड़ता है अरे ओ बाबा इस बार इसे माफ कर दीजी मैं आपसे वादा करता हूँ कि आंदर ये ऐसी हरकत कभी नहीं करें मेरे बाप की कसम मैं नहीं करूँगा पका पका अरे जुली का हुँगा ये पका है तेरा ये तो ऐसी है ये टेलीफोन ही इसके बिगड़ने के जड़ है बिल्कुल सही कहती हो तुम ये टेलीफोन कड़वा दूँगा तो उसके सारी लाइने कड़ जाएंगे उल्लू का पठा बेकोफ नला कदा टैडी जो कुछ भी हूँ जैसा भी हूँ आप ही का तो बेटा हूँ वेरी हलो बेटा ये है हमारे बिजनस पार्टर मिस्टर लालचन ये मेरा बेटामन इनी के साथ हम लोग ऊटी में बड़ा होटल बना रहे हैं जिसकी कंस्रक्शन की पूरी जिम्यदारी तुम्हारी है लेकिन बाबा मैं लगता है उटी की छंडी का असर तुम पर अभी से होने लगा नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है लालचन जी बात है कि इतनी बड़ी जिम्मेदारी में अके लिए निभापा हूँ है नहीं है अच्छा बाबा तो बाबा जाना कब है मेरा बिटा आधम आकाश है अच्छा तु मेरी बात हो सुन यार अले तु खड़ी-घड़ी उधर क्या देख रहा है लगता है मैंने इसको जहीं देखा है नहीं देखा होगा किसी पार्टी में किसी रेस्टार में हम तो हर महितल की शाण है हम आगया के तो हजारों लोग हमारे पीछे याद आया एक आगय हजारों पीछे लंबी रेसकों गोड़ा तो बुलने दो कर दे कि मुझसे खोड़ा अच्छा नहीं लगता है तू यह क्या कर रहा है जा कर जा क्यों तकलिफ है नहीं में जाओने काम करने दो बेटा उटी एरपोर्ट पर लक्ष भी आ जाएगा तुमें लेने के लिए बाके सब कुछ तुमको वही बता देगा तुम यहां कब से हो रास्ट फाइयर सर जी और इससे पहले इसके पहले हम यल्लूर में था यल्लूर यल्लूर अच्छा लेकिन तुमारा यह कैसे आना हो जाओने यह पार हमारा पोर्टो निकाल के द्याका था तो पोर्टो के पॉजिटिव में एक तम निगेटिव एक तम ब्लैक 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 तो पोटोगरापर आमको बॉला एक लक्षमी तीस यल्लूर में लंबूर हो लख यह पिए तुम्या यकाम करना युव अदू खोल सेचण युम एलस्टेशन युमेडव वीट वाइट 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 है अच्छा यह लाक्षमी तुम्हे अच्छा खाना पकाना आता है अै लक्षमी, तुम खाना बहुत अच्छा पकाते हो, तुम्हे तो किसी फाइप स्टर होटल में होना चाहिए था क्यों मज़ा करते हो सर जी, लो हार दोलो लक्षमी, यहां नजदीक में कोई अच्छा मार्केट है है ना, सुपर मार्केट, पाच मिलिट का रास्ता सर जी अच्छा, मां क्या-क्या मिलता है? जूते क्या बख रहे हो तुम? आगे तो सुनो जी, जूते, कपड़ा, फल, सब चीजा, सब कुछ मिलता जी आपको क्या होना है? देखो लक्ष्मी, मुझे बुक्स चाहिए, यहां कोई अच्छा बुक्स टॉल है? बुक्क भी है, डॉल भी है, लेकिन माली का बेमिसाल है क्या मतलब? नाम हो उसका पुजा, लेकिन काम है यह किते मौ दूजा अरे राम राम पूजा बिटिया मैं पूछती हूँ, क्या तुमने सारी बस्ती का ठेका लेके रखा है? नहीं तो, फिर तुमने आशा के दुकान का किरायर क्यों दिया? वो कमीना मौसी को परेशान कर रहा था मा, तुम्हे तो खुश होना चाहिए कि हम किसी के काम आ सके खुशी तो होती है, पर डर लगता है जब तुम विराज जैसे शैतान को इंसानियत का पाठ पढ़ाने लगती हो ओफो मा, तुम भी बात का बतंगड बना देती हो लाव मुझे किताबे दो, मैं रख देती हूँ ले, लाव जली दो ये ले मैटम, आपके पास लेटस न्यूज वीक होगा? हाँ हाँ, क्यों नहीं, आईए प्लीज मा, किताबे दो, लाओ न और थोड़ी ज़गे मा जैसा सूचा था, उससे कहीं बढ़कर पया कुछ कहा आपने? जी, जी नहीं, बस यह कुछ तरसल मुझे चंद शायरों के अडिशन्स नहीं है कालब, दाग, मुमिन, फिराक अब बुरा ना मने तो एक बात कहूं वैसे तो हर आदमे की अपनी अपनी पसंद होती है अपनी अपनी चाहत होती है पर आपने कभी सागर साप का कलाम पढ़ा है? सागर? यह किस चीडी मार का नाम है? आप सागर को नहीं चानते? वो आज के दौर के बहुत बड़े शायर है मेरा दावा है कि आपको उनका कलाम बहुत पसंद आएगा यह आज कल के शायर क्या खाक लिखेंगे? नामी गरामी शायरों के कलामों से बूंदे चुरा चुरा कर बन गए हैं सागर? पाइल की सुरों का इल्म नहीं और जनकार की बाते करते हैं सुनिए मिस्टर अमन वर्मा अमन वर्मा जी अगर आपने सागर के खिलाफ एक शब भी निकाला तो अच्छा नहीं होगा क्यों? क्या कर लेंगे आप? मैं एक किताबे नहीं दूंगी लगता है आप उस शायर से क्या नाम बताया आपने? सागर हाँ सागर लगता है आप उससे जरूरत से ज्यादा चाहती हैं जी हाँ मैं चाहती हूँ बहुत चाहती हूँ आपसे मतलब? मतलब यह कि आप बेमतलब नाराज हो रही है चलिए मैं अपने अलफाज वापस लेता हूँ अब तो किताबे दे दीजिए अब अगर सागर साभ का नाय एडिशन इसमें शामिल हो जाए तो तब तो आपको डिस्काउंट भी मिलेगा तो डिस्काउंट निकालके बिल कितना हुआ? इन किताबों के 40 रुपए, 10 रुपए डिस्काउंट के 30 रुपए हुए शायद इस शहर में नया नहीं आया है, अजनभी सा लगता है, मगर दिल्चस्प अजनभी था आप सागर को नहीं जानते, वो आज के दोर के बहुत बड़ शायर है, मेरा दावा है कि आपको उनका कलाम बहुत पसंद आएगा लक्षमी, मैं तो आश रहा हूं, लेकिन तुम के इस खुशी में आश रहा हूं सर आप आशते है इसलिए मुए भी आशता है, बहुत मजारता है कौन मरने आया जी, मरने आया हलो, कुल मुलता है जी, धरुआजी छी, धरुआजी जी बहुत मजारता है कौन आया लक्षमी सर जी आपको मिलने के लिए बंबई जी कोई आया जी आये आये लालचन जी, बैठिए इतना बड़ा सुरली लेके क्या करता जी कब आया आप बंबई से? आज सुभा ही आयो, और घर पे सब माजी, आकाश, बाबुजी सब मजे में तुम्हें बहुत याद करते है मैं भी उन्हें बहुत याद करता हूँ बेटा, तुम्हें यहाँ कोई तकलीफ तो नहीं है सब कुशल मंगला जी कोई तकलीफ होगा, तो कुशल हम कर देगा जी हमरा नाम लक्षमी गुंडपपा, चिनपपा, करियपपा लिंग स्वामी कितना बड़ा नाम तुमारी सुरली कितर है अच्छा लक्षमी, लालचन जी के लिए कॉफी तो लेओ अपिल आया जी, आया अभी कौन आया मरने को अमन बेटे इसमें कुछ मैप्स और पेपर्स है इन्हें ध्यान से देख लेना और समझ लेना आयाा कहिए बाबुजी क्या सेवा करूं आपकी अरे भाईया सरा एक फर्स क्लास चाय हो बाबुजी हमारे ओटन में फर्स क्लास चाय नहीं मिलती तो फिर क्या थर्ड क्लास चाय मिलती है ना सेकंड क्लास ना फर्स क्लास यहां मिलती है राम प्यारी राम दुलारी राम भिहारी र राम केशरी चाय भी मिलती है बाबुजी और बजरंग बली जी किसके भगते आप ही बताईए राम जी के हाँ इसलिए इस होटल में सारी चाय राम जी के नाम पे मिलती है तो ठीक है भाइया हो जाएक राम प्यारी अब यो कल हुआ आ मालिक बाबुजी के लिए एक राम प्यारी साहे लाओ जल दी अभी लाए मालिक दो बापजी भाईया एक पेनल पेपर मिलेगा अभी लाए मालिक ये लीजी है बाबुजी अरे एक चाय और लाना अबे ओ कल हुआ बाबुजी को एक और चाय दो ना अभी देता हूं मालिक अभी लाए मालिक अभी लाए मालिक क्यों जनाब फिर चले उसी रास्ते पर उसी मन्जिल तक तुम तुम कौन हो मैं तुम्हारा आक्स हूं तुम्हारा जमीर हूं क्या चाहते हो तुम्हारे दिल की बात तुम्हारी जाबान पर लाना चाहता हूं कौन सी बात यही कि तुम पूजय से बेपना महबत करते हो जिसकी खामोश तस्वीर ने तुम्हारे दिल में प्यार का तूफान पैदा कर दिया और जिसे तुम्हारे दिल ने खबूल किया, प्यार किया, इबादत की और अब, अब वो तुम्हारे जीने का मकसद बन गई है तुम सच कहते हो, मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ आलाववा, तो फिर तुम उसे कहते क्यों नहीं एक दिन उसे जरूर कहूंगा, कहूंगा कि मैं ही तुम्हारा सागर हूँ लो बिटिया, मिठाई खो मिठाई, ये किस खुशी में मिल रही है क्योंकि आज कल मेरी दुकान चकाचक चल रही है चकाचक? वो कैसे? तुम्हारी दुआ से मेरी दुआ से? हाँ, आज कल एक परदेशी बाबू रोज दुकान पर आते हैं और सुबह से लेकर शाम तक 30-40 कब चाई पी जाते हैं इसमें मेरी दुआ कहा से आई? दरसल विटिया, उनकी नजरे तुम्हारी दुकान पर्टिक की रहती है नजर इदर, चाई उदर, नजर इदर, चाई उदर, बिल 30 रुपया चार आने अच्छा, तो ये बात है आने दो उस 30 रुपय चार आने वाले को ऐसा सबक सिखाऊंगे कि चाई पीना भूल जाएगा चाई पीना भूल जाएगा तो मेरे धंदे का क्या होगा? आप उसकी चिंदा मत कीजे काका, बस वो आएगा तो मुझे इशारा कर देना विटिया वो तो सब ठीक है, लेकिन इन पेडों की लाज रख लेना ए बजलनग बली, किस डिफिकल्टी में उख हैब अपूलाल को अरे बबूलाल को अरे बबूलाल से क्या कर लिया.. तुमने आपने पтов पर खुड ही कुलहारी मार ली ए बजलनग बली जी महराज इस बबूलाल मूरक की रख्चा करना अरे बाबुलाल जी किस डिफिकल्टी में अफसा लिया अपने आपको राम राम बाबुजी राम राम बाबुलाल कैसे हो बस राम जी की कृपा है बैठिये बैठिये अबे आख कलुआ परनेसी बाबु आया परनेसी बाबु आया परनेसी बाबु आस्मान पर बादल करजने वाले हैं, बिजली चमकने वाली है, भ्यांकर बरसाथ होने की संभावना है बाबुजी भ्यांकर बरसाथ भाई वा, मान गए, सुभान अल्ला, बाबुलाल क्या अर्श किया है सागर साभ ने, के बड़ी मुद्दत से मेरे दिल में एक तस्वीर बैठी है बड़ी मुद्दत से मेरे दिल में एक तस्वीर बैठी है, तेरी जुल्फों की चाओं में मेरी तकदीर बैठी है ठीक ही कायता उस बुक्स्टॉल वाली ने बड़ी मुद्दत से मेरे दिल में एक तस्वीर बैठी है तेरी जुल्फों की छाओं में मेरी तकदीर बैठी है अरे बाबुलाल और क्या लिखा है जरा ये तो सुनो के दूर तक दूर तक जहां भी ये नजर चली जाए मुझे तू ही तू बस तू ही तू हर पल नजर आए बाबुलाल हीरे की कीमत सिर्फ जोहरी जानता है अरे बाबुलाल मैं तुम्हें सागर साब की शायरी सुना रहा हूँ और तुम्हारा ध्यान कही और है मेरे कहने का मतलब यह बाबुजी यह कौनसे दौर के शायर है और कहा रहते हैं तो होती है अच्छा अरे मुझे तो यह आंतर मौबाण कर बैगर आप महलुम नहीं बादी हेलमी फिर भाटलो 최대य भी बोलते नहीं वहां सागर् तुम तो सागर से भी गहरे निकले अब जब मिलूंगा तो सीधा तुम्हारा हाथ पकड़ कर चूमूंगा और चूम के कहूंगा के उनका हाथ चूमकर क्या कहेंगे आप आप लाजवाब हैं काखा एक बड़िया सी राम प्यारी इनके लिए मेरी तरफ से अरे यह तकलूफ क्यों क्योंकि आप सागर साप को जानते हैं आप उनके पड़ोसी हैं उनके मिलने वालों में से हैं और मैं उनकी मुरीद मेरा मतलब पैन हूँ लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई अगर आप सागर साप को जानते हैं तो उस दिन मेरी दुकाल में उनको इतना भला बुरा क्यों कह दिया दरसल में आपकी चाहत की हद को देखना चाहता था वैसे आप सागर साप को कैसे जानती हैं बस खतोर कलामों के जर क्या ऐसा नहीं हो सकता कि आप मेरी उनसे मुलाकात करवा दे बिलकुल हो सकता है लेकिन एक शर्त है शर्त कि आप मुझे इस खुबसूरत इलाके की सेर कराएंगी क्योंकि मैं इस इलाके में बिलकुल अजनभी हूं बस इतनी से बार तो फिर वादा रहा वादा मेरा दिल भी कितना पागल है ये प्यार तो तुमसे करता है पर सामने जब तुम आते हो पर सामने जब तुम आते हो कुछ भी कहने से डरता है ओ मेरे साजन ओ मेरे साजन साजन मेरे साजन मेरा दिल भी कितना पागल है ये प्यार तो तुमसे करता है ये प्यार तुमसे करता है कितना इसको साजन आते है कितना इसको बहलाता हूँ कितना इसको समझाता हूँ कितना इसको बहलाता हूँ ना दान है कुछ ना समझता है दिन रात ये आहे भरता है मेरा दिल भी कितना पागल है ये प्यार तो तुमसे करता है परसामने जब तुम आते हो कुछ भी कहीं से डरता है मेरे साजन मेरे साजन, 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 मेरे साजन मेरा दिल भी कितना पागल है ये प्यार तो तुमसे करता है मेरा दिल भी कितना पागल है ये प्यार तो तुमसे करता है कर दो, प्रफाने लोगाँ, कर दो, नहीं दो जा नाया से लोगाई, जा रहा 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 है? मुझे सारी रात जगाता है मेरा दिल भी कितना पागल है ये प्यार तो तुम से करता है परसामन जब तुम आते हो कुछ भी कहने से घरता है मेरे साजन नमस्ते माजी, जीते रहो बेटा, बंबय से यहां घूमने आये हो, नहीं माजी, तरसल बाबा यहां एक होटेल बना रहे है, उसी सिलसले में आया, अरे, मैं भी कितनी बुद्ध हूँ, मैं तो आपको बता नाई भूल गई मा, ये सागर को बहुत अची तरह से जानते हैं, तुम भी कैसी उटपटांग बाते करने लगी, चलो अमन, मैं तुम्हें अपना घर दिखाती हूँ, चलो ये कमरा बिल्लू का है, वो मेरी मा का कमरा है, यहां हमारा पुजा घर है, और उदर महमानों का कमरा है, आओ और ये मेरा कमरा है एक मिनटा जरह यहां से नजारा देखो, हर चीज़ कितनी खुबसूरत दिखाई देती है वाकई, बहुती खुबसूरत नजारा है अमन, अगर कश्मीर धर्ती का स्वर्ग है, तो यह जगा यहां का स्वर्ग है मैं तो इस स्वार को देखकर धर्ती के स्वार को भी भूल क्या हूँ तुम सोच रहे हो ये फ्रेम खाली क्यों है तरसल इस फ्रेम को सागर की तस्वीर का इंतिजार है तुम्हारा इंतिजार खत्म हो गया सागर खुद आगया अलो, अमान है, पुजा बोल रही हूं, अरे पुजा, इतने सुबह सुबह तुमने मुझे कैसे याद किया, तुम्हें शाम की याद दिलाने के लिए, क्या कोई खास बात है शाम को, इसलिए तो फोन किया, आज शाम को नेहरू स्टेडियम में बहुत शानदार शो होने वाल स्टेडियम में बहुतं के लिएच़ एंची के लिए याद दुमने मुझे का है, राद स्टेडियम में बहुत्र में सटेवा दो होने है, याद भॉत के याद शाम को वाद साम को नेहरू। तु शायर है, मैं तिरी शायरी तु शायर है, मैं तिरी शायरी तु आशिक है, मैं तिरी आशिकी तुझ मिलने को दिल सरता है, तुझ मिलने को दिल सरता है तु मेरे साजरा तु शायर है मैं तिरी शायरी तु आशिक है, मैं तिरी आशिकी तु आशिकी गीत है याद मुझे तेरी हर नजम, तेरा हर गीत है याद मुझे जब तक सांस चलेगी ना भूलूँगी मैं तो तुझे तेरे बिना जीना नहीं खा के पसल कहती हो मने बिना देखे बिना जाने तुझे दिल दे दिया तो धरकन है मैं तेरी जिनांदगी तो शायर है मैं तेरी शायरी तुझे मिलने को दिल सरता है तुझे मिलने को दिल सरता है वो मेरे साजना तो शायर है मैं तेरी शायरी तु आशिक है मैं तेरी आशिकी तो शायर है मैं तो शायरी तो शायर है वो में तो शायर देखे देखे अपनी बेता भी का मैं कैसे तुझसे इज़ार करो अपनी बेता भी का मैं कैसे तुझसे इज़ार करो कैसे बत लाओ तुझे जाने जाना कितना मैं चार करो लब पे कोई नाम नहीं तेरे सिवा मेरे साजन मेरे इस दिल पे तेरा इनशा चागया तुझी वाना मैं तेरी दिवा लगी तुझायर है मैं तेरी शाइरी तुझी मिलने को दिल करता है तुझी मिलने को दिल करता है वो मेरे साजना तुझायर है मैं तेरी शाइरी तुझायर है तुझायर है मैं तेरी शाइरी तुझायर है पुझा तशोव सुपर्ब मैं नहीं जानता था कि तुम इतना च्छन आज भी सकती हो छोड़ो इन बातों को वैसे आज मैं बहुत खोश हूँ क्योंकि शोग के कलेक्शन उमीद से ज्यादा वीरा यहाँ मैं शाइर हूं तु मेरी शाइरी उस दिन बस्ती में तो तु वीरा से बच गई थी लेकिन आज तुझे कौन बचाएगा चल बार चल बार चल दे मुझे अमान अमान प्रुट अमान उसे अमान अमान प्रुट अमान उसे अब भाग लो यहां से पकालो इंसको जाने मत देना एक को भी तुम लोग यहां क्या कर रहे थे हैं क्या कर रहे थे तुम लोग तुम अच्छी तरह जानते हो कि तुम कितने मजबूर अलाचारो मर्द औरत की इफाज़त करता है अरे जब तो अपनी इफाज़त नहीं कर सकते हैं इस लड़की क्या करते हैं अगर इस लड़की के साथ कुछ उल्टा सीधा हो जाता तो तुम जिन्दगी भर अपने आपको माफ नी कर पाते हैं वा भगवान वा क्या खूब इनसाफ है तेरा पैदा होते ही तुने मेरे सर से मेरे माबाप का साय चीन लिया मैंने कुछ नहीं कहा चलने के काबिल बना तो तुने मुझे बैसाकी पकड़ा दी मैं चुप रहा पजपंच से लेके जवानी के लंबे सफर में नाजाने मुझ इतनी तनहयों को सैना पड़ा मैं सब कुछ सैता रा जानता है क्यों कि मुझे इस कड़वे सच को पीने की आदत सी पड़ गई है लेकिन जब तुने मेरी पूजा के सामने मुझे इस कड़वे सच का एसास दिलाया तो मैं यह जहर नहीं पी सका आज मुझे पता चला है भगवान कि मैं वाकियी अधूरा आदमी हूँ एक अपाहिज हूँ क्या यही मेरा दोश है क्या यही मेरा गुना है और इस अधूरे आदमी को बनाने वाला कौन है तुम हो मुझे दुनिया की नदरों में मज़ाग बनाने वाला कौन है तुम हो मुझे इन हालाद पर ख़ड़ा करने वाला कौन है तुम हो कुनेगार मैं नहीं तुम हो तोशी मैं नहीं तुम हो तुम आखिर किस जनम का बदला तु मुझसे ले गा है भागवान बुलो! चवाब दो मुझे! चवाब दो मुझे! Almighty be praised! चवस जेकठैस जेखे। चहुसम है। चिली़े? चरिषए Ne buy СButton जो मुझें । झालाणatin pull तेक झालाण तर्दाशन पालाणकाई मुझे हर सवाल का जवाब मिलके आए बगवान, मुझे माफ कर दो अच्छा हुआ, तुम्हारा येरोप्लेन डीले नहीं हुआ ची हम एक बार अमेरिका जाता था, हमारा येरोप्लेन डीले हो गया मैं और येरोप्लेन इदा राच लक्षमी, तुम्हे अमन को नहीं बता के मारा हुआ आयो, राम पाप, कहीं चे बता था जी, आपने बॉला नहीं बता न, आमने नहीं बता जी वेरी गुड्ड, लक्षमी, वेरी गुड्ड लेकि में सरस्पेन सखाय क्यों वस्ते जी सर जी जो काम यकायक होता है न मेरे और अमन का सामना होगा यकायक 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 आँ बहगो प्रे रह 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 ब्यूतिफल सर जी क्यंकि सर जी सर जी तुम चायर समालो जी मैं उनको समाल के आता ही सर जी किदर गाता सर जी समा सर जी आगे यह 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 इस्क्यूस में उठने की तक्लिफ करेंगे आप उठिये आजाते कहीं से अंधे सर जी सर जी आजाते कहीं सर जी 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 तुमसे मिलने की तमना है प्यार का इरादा है और एक वादा है जानम तुम से मिलने की तमना है प्यार का इरादा है और एक वादा है जानम जो कभी हम मिले तो जमाना देखेगा अपना प्यार तुम से मिलने की तमना है प्यार का इरादा है और एक वादा है जानम जो कभी हम मिले तो जमाना देखेगा अपना प्यार तुम से मिलने की तमना है प्यार का इरादा है और एक वादा है जानम मैं शायर नहीं दिवाना नहीं मैं आशिक नहीं तरवाना नहीं मैं शायर नहीं दिवाना नहीं मैं आशिक नहीं परवाना नहीं मिली जब से नजर तब से जाने जिगर मैं हो गया दिवाना अब जाने क्या होगा जाने जाना तुम से मिलने की तमना है प्यार का इरादा है और एक वादा है जाना तुम से मिलने की तमन है प्यार का इरादा है और एक वादा है जा नहीं क्या पता फिर कहां कब मुलाकात हो वो हसीना से फिर दिल की बात हो क्या बता फिर कहां कब मुलाकात हो वो हसीना से फिर दिल की बात हो उसके जैसी हसी मैंने देखी नहीं रोकेगा क्या जमाना मैंने दिल में है ठाना मुझे को उसे है अभी अपना बनाना तुमसे मिलने की तमना है प्यार का इरादा है और एक बादा है जानम जो कभी हम मिले तो जमाना देखी गा अपना प्यार, मेरे यार तुमसे मिनने की तमना है प्यार का इरादा है और एक वादा है चानम अरे क्या लड़की थी वो उफ अरे संबल गए कमाल तोप लब एट फर्स साइट पहला पहला प्यार अरे फिर चड़ा तुझे इसका बुखार हा अरे संसे पाव तक कयामत ही कयामत नज़ों की तीर से घायल कर दिया तिरे इस दोस्त को यार घायल और तुझे तुने लड़की देखी नहीं और घायल होना चुरू हो गया तुझे मदाख सुझे रहा यार I'm 100% serious अकर मेरी चाहर तुभी होता न तो तुभी घायल हो जाता अच्छा हाँ क्या बताओ यार सूरच की पहली किरन थी वो और दूसरी तीसरी चौती किरनों का क्या होगा अर उनका कोई प्रब्ल ने उसे देखकर कॉंप्लेक्स हाकर बाद लों की बीज़ चुप जाएगी और और यह यह पूछ मत्यार अखियों के जर्यों को से दिल में समा गई अबे तेरा दिल है या ट्राफिक का सिगनल पलक पहले जपकती है और सिगनल बाद में आता है ज़रा सम्मल के कहीं आक्सिडेंट ना हो जाए अरे जो होना था हो चुका अब तो दर्दे दिल का हिलाज है उसका दीदार उसका दीदार बाद में करना पहले चलके खाना करते आजा अरे तु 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 मेरी लफ स्टोर में बिल्कुर इंट्रेस्टी नहीं यार आकाश ए आकाश आकाश तु यहां खड़ा है और मैंने पूरा घर चान मारा आरे यह मजनु जैसा क्या हाल बना रखा है तुने ना टाइम पर पीता है ना खाता है ना सैट पर आता है क्या हो गया तुझे मज़े खुद नहीं मालू मुझे क्या हो गया है किसी चीज में दिल नहीं लगता बस एकी बास अताती रहती उससे कान ढूंदू अमन, कर तुझे मेरी हलत पर दरस नहाता है? कुछ-कुछ आता है, उसे ढूड़ने मेरी मदद कर देना यार तेरी मदद कर उसे ढूड़ने में, पागल हो गया है लेज यार ठीक है, कल सुबे तयार हो जाना सच? यहाँ अकाश, अरे हो अकाश, अबे उठ, उठ, आकाश हाँ, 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 मिल गए क्या? तुझे सोते जाकते सिर्व उसी की तस्वीर दिखे दिती क्या? अब देख, यह उखती हुई फसल को काट और जल्दी से तैयार हो जा लालचन जी भी पूछ रहते और बाबा का भी फोन आया था इससे पहले के तेरे नाम का वारन निकले, तू रास्ते पे आजा, समझा? चलना पड़ेगा क्या? हाँ, हाँ, चलना पड़ेगा अमन सर जी, आपको मिलने के लिए पुजा है जी, मैंने उनको हाल में बिटाए जी अच्छा, आकाश, तू जल्दी से तैयार हो, मैं तेरा नीचे इंतिदार कर रहा हूं ओके बुड मॉर्निंग सर जी, मरगाय आयो रामा पाप यह पुजा कॉन है? यह पॉपिलार बुच्टल के मालकी ने जी, आमन सर हरोज किताब लेते उनसे पुजा यह ने लड़की? लड़की लड़की और अमन? कुछ समझ में ने आया है? अमन और किताबे समझ में आती है समझ में आया? सर आप क्या टॉक करता है? I can't understand Then don't try and understand Leave it to me Yes, sir सुनो Kitchen में जाना? परमाली ब्रेकफस्स बनाना क्या यह भी है समझाना? Yes, sir Yes, sir? No, sir Better I go, sir Better you go, sir अरे पूजा यहां कैसे आना हुआ? ऐसे उश्रो के बाद ना कभी मिले नहीं मिलने आये मा भी परिशान थी और मैं भी सोच थी कि बात क्या है? दरसल काम के वज़े से इतने दिन नहीं आ सका लेकिन मा जी से कहना कि मैं बहुत जल्दा की मिलूँगा मा ने तुम्हारे लिए गाजल का हलवा भीजा है मा जी को मेरी तरफ से शुक्रिया अदा करना जरूर अच्छा अब मैं चलती हूं दुकान खोलने का वक्त हो गया है अच्छा अरे हाँ एक बात तो कहना ही भूल गई सागर साब की नई किताब आई है जिसका उन पे मिलेगी आकाश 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 अरे इससे क्या हुआ अरे लक्षमी अरे लक्षमी पानी लाओ यह काश आयो रामा आकाश जी को क्या हो गए जी यह लो पानी पानी अरे मिलगी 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 अरे कौन मिल गई वही जिस नमेरी नीन चुराई ती मेरा चैन चुराई था लेकिन वो तुझे यहां का दिखाई दे गई अरे पूछ मत यार दास्तान इश्क जिसे हमने ढूंडा गली-गली वो मेरे घर के पिछोड़े मिली अरे इसे क्या हो गया यार लेकिन कौन है वो अरे वो ही यार जो बीवी घर पे आई थी कौन पूजा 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 अरे अमन यह तो वही लड़की जिसे अग दिन दाट दूड़ा करते थैयार मेरे सपनों की रानी मेरे खौबों की मलेका अमन अगर मुझे ही मिल जाए न तो मेरी सिंदगी सबर जाएगी यार अकाश क्या यह वही लड़की है तुने उसे ठीक से पचाना न हाँ मेरी आँखे कभी धोका निखा सकती है अमन जिस चैरे को देखकर मैं अपने आपको भूल गया था उसे मैं कैसे बोल सकता यार तेरी कसम उसे तुम्हें जिंदगी भार नहीं बोल सकता फलक कतीर का क्या देखता निशाना था उधर थी बिजली धर मेरा अशियाना था पहुच रही थी किनारे पे कश्टिये उमीद उसी वक्त इस तुफान को भी आना था पूजा तुने मेरे अलफाजों को एक नहीं सिंदगी दे दी सुरज की पहली किरन है वो मैं उसके बगर नहीं जी सकता यार मेरे और उसके फास्ते को स्रिफ तुई मिटा सकता है मुझे तेरी मनत चाहिए मेरी अंधेरी जिंदगी में एक ही तु रोश्नी की किरन दिखाई पड़ी पूजा जिसे मैं बहुत प्यार करता हूँ अरे तेरे पास तो मेरी जूती भी नी आएगी कभी आएने में अपनी शकल देखी है मैं तो श्रक का शिकार बन गई वना तुझ जैसे आदम को तो कोई हामदार्दी की भीग दे सकता है लेकिन प्यार नहीं अब आज कहें कप मैं दोस्ती के खादर अपने प्यार को कुर्बान कर तुमा पूजा आकाश की होगी आकाश की जी तो जी कैसे हाए बिन आपके जी तो जी कैसे हाए बिन आपके लगता नहीं दिल कही बिन आपके जिये तो जिये कैसे हाए बिन आपके जिये तो जिये कैसे हाए बिन आपके कैसे काहूं बिना तेरे जिन्दगी ये क्या होगी कैसे काहूं बिना तेरे जिन्दगी ये क्या होगी जैसे कोई सजा कोई बात दुआ होगी मैंने किया है ये फैसला जीना है अब तेरे बिना जिये तो जिये कैसे अरे अमन अरे तु यहां खड़ा है मैं दो कहा करी डूंड़ा सुना मैंने एक फैसला कर लिया पूजा को पाने के लिए मैं हर रास्ता हर मंजल तेकर नेगली तयार हूँ आकाश, पूजा इसी लड़की नहीं है मैं उसे अच्छी तरह से जानता हूँ वो एक शायर से प्यार करती है जिसे आज तक उसने देखा नहीं कौन है वो खुश नसीब उसका नाम है सागर और वो बंबई में रहता है बस खातों के जरीए उसना अपने दिल उसे दे दिया है तो महीं कैश करूँ यार मेरा क्यों होगा एक रास्ता है अपने प्यार को पाने के लिए तू उसका चोला पेन ले तू कहना की चाहता है मैं ये कहना चाहता हूँ के तू, तू सागर बन जा सागर? नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता आकाश, तू नहीं तो कहा था, कि तू कुछ भी कर सकता है नहीं, इसका ये वदल थड़ी कि मैं सागर बन जा आकाश क्या जूट के रास्ते से, प्यार की मज़िल पाना, ठीक होगा? आकाश, शायद तू भूल गया है, कि गीता में कृशन भगवान ने कहा है कि अगर एक जूट से किसी का भला हो, तो वो हजार सच से भी बढ़के है और फिर तू तो एक खुबसूरत होनार, अमीर घराने का लड़का है, तो उसकी किसमत बदल जाएगी और फिर ना जाने सागर किस किसमक आदमी हो, अगर वो मेरी तरह लंगड़ा लूला आपाए जो तो मुझे हर किसमक मजाग पसंदे, अगर इस किसमक मजाग बिल्कुल पसंद नहीं अच्छा, वो सब बाते बात में करते हैं, पहले यह बता, तू मेरे फैरसले से राजी है यह नहीं तो क्या बहता है हम हैपी बर्दे पुझा थैंक यू पुझा, आज मैं तुम्हें एक ऐसा तोफा देने जा रहा हूं, जिसका तुम्हें बरसों से इंतजार था यादे तुम्हें, मैंने तुमसे एक वादा किया था, कि एक दिन मैं तुम्हें तुम्हेरे सागर से ज़रू मिलाओंगा हाँ दोस्तो, आज मैं आपके सामने अपने एक दोस्त, एक मश्यूर शायर सागर साब को पेश करना चाहूंगा जो आप सब के सामने अपनी नजम खुद गएंगे तेंक यू करते हैं तुमको सरम हमें हर घड़ी आर्ज है तुम्हारी हमें हर घड़ी आर्ज है तुम्हारी होती है कैसी सनम्ब करारी मिलेंगे जो तुम को तो मिलेंगे जो तुम को तो बताएंगे हम बहुत प्यार करते है तुमको सरम बहुत प्यार करते है तुमको सरम बहुत प्यार करते है तुमको सरम मिलेंगे जो तुमको सरम बहुत आर्ण मिलेंगों की तुमको सरम मिलेंगे का तुमको बहुत प्यार करते है तुमको तुमको सरम आप जी हाँ वही अंधा अपने उसी वक्त कि नहीं बताया कि आप सागर है अगर आपको गरने से फुरसत मिलती तो बताता ना पूजा घर चले रेनू इनसे मिलो यह सागर साभ है यह मेरी सहली रेनू है हलो सागर तो मेरा तकनलुस है वैसे लोग मुझे आका चॉर्मा कहते हैं आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई मुझे भी आपसे मिलकर खुशी हुई वकर थोड़ी सी क्यों इसलिए कि सारी खुशी तो इसे ही हुई है रहात और दिन आपके नाम की माला जबती रहती थी तो अपनी शेलारत से बाजनी आएगी चल घर चल पुझा कल शाम को तुम्हारे गार्डन कोर्ट में दिज़ार करूँगा ठीक चे बज़े आना ओके प्स्स बाइसाब ये सर पानी बाइसाब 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 थाइम क्यो है ये मैं रोमांस करने का इससे एचा टाइम और क्या होगा डॉन्ट डिस्टरब मी इसमें आपकी कोई गलती नहीं बाइसाब अगर मैं आपकी जगव तो शायद मैं भी यही कहता है पानी सर थाइक यू एक जग पानी के लागर रख देंगे ये सर क्या हुआ भई कुछ नहीं यार लगता है जनम जनम का प्यासा है या फिर रिखिस्तान से आया है अगर जाने कब आएगी आएगी फिर आएगी जरूर आएगी बगार आए कहीं नहीं जाएगी जरूर आएगी बगार आए कहीं नहीं जाएगी भाई साब इन भाई साब की क्या परिशानी है कोई परिशानी ने साब दरसल बात ये है कि आज से ठीक चार साल पहले इनकी महभूबा ने इनसे यहीं मिलने का वादा किया था और आज तक नहीं आई पहले ये भी आपी की तरह पानी पीते थे अब शराब पीने ले गए है कहीं मेरी भी हरतें की तरह नहीं हो जाए वो रहा जाओ अपनी तो हालत खराब है समझी समझी तुम्हारी मन्जिल आ गई अब मैं तो चली तु भी चलना क्यों मुझे डर लग रहा है तेखो न मेरा दिल लग तक कर रहा है सच ये तो राजधानी से भी ज्यादा तेज दोड़ रहा है क्यों जाती है तुनों कहां चली तु बड़ी संगदिल है यहाँ मेरी जान पर बनी है और तुझे मजाग सुच रहा है जाने मन महभबत के मैदान में हुसन और इश्क दोनों को अके लिए एक दूसरे का सामना करना पड़ता है जो, चाके कुझ जो जो? जो ना देखा है पहली बार साजन की आखों में प्यार देखा है पहली बार साजन की आखों में प्यार अब जाके आया मेरी बेचेन दिल को खरार दिल बर तुझे मिलने को कब से था मैं बेखरार अब जाके आया मेरे बेचेन दिल को खरार देखा है पहली बार साजन की आखों में प्यार अब जाके आया मेरे बेचेन दिल को खरार अब जाके आया मेरे बेचेन दिल को खरार तुझे दिल में बसाओ अब मिल तेरे मैताओ कही चैन न पाओ तु मेरा जिगर है तु मेरे नजर है तु मेरे आरज तु मेरा हम सफर है देखा है पहली बार साजन की आखों में प्यार अब जाके आया मेरे देचेन दिल को खरार देखा है तु मेरे नजर बसाट मेरे बसा बसात दो करेंग ये मेरी जवानी, बस तेरे लिए है, ये मेरी जिन्दगानी मेरी अदाएं, ये मेरी जवानी, बस तेरे लिए है, ये मेरी जिन्दगानी तुल मेरी घजल है तुल मेरा उतराना आ तेरी धड़कनों पे लिख दू दिल का फसाना देखा है पहली बार सजन की आँखों में प्यार देखा है पहली बार जानम की आँखों में प्यार अब जाके आया मेरे बेचेन दिल को परार दिल बर तुझे लिने को सबसे भी में बेखार अब जाके आया मेरे बेचेन दिल को परार दिखा है पहली बार सजन की आँखों में प्यार अमन अमन है अमन है अमन है पुजा वड़ प्लेजन सप्राइज आँब बेखो अरे लक्षमी आजाए यह जीन कोफी लाना जल्दी अभी लाया सर्जी अमन क्या आजकल तुम इतने बिजी हो गए कि दोस्तों से मिलने का वक्त भी नहीं मिलता ऐसी बात नहीं है पूछा मुकदर मुकदर से याद आया दीवाने सागर में पेज नंबर 26 पर तुम्हें बहुत खुबसरोच यह लिखा है जरा सुनाओ न मुकदर पे हाँ दीवाने सागर में पेज नंबर 26 हाँ इस इंपसुब यह होई नहीं सकता है पेज नंबर 26 पर है तुम्हें जरूर कोई गलत फैमी हो गई है इस नमुम्किन इस नमुम्किन नो गलत फैमी और मुझे तुम्हारे कलम से लिखाओ हर शेर मुझे जबान याद है अच्छा छोड़े पेज पर क्या भाइस करना तुम शेर तो सुनाओ याद आया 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 मुकदर मु.. जronesजी सरजी सरजी मुकदर मुकदर हाँ शर slopes हम जाताँ अंधर कापी जिनाः गिना, भूकते, महो, क्या रहती, शेर की रेकॉर्ड पर आवाज की सुई क्यों अंटक गई, सुई, नो, दरस्तर बात ये की, मेरी आवाज, अबे, अबे, सुबे तो तुने मुझे वो शेर सुनाया था, भूल गया क्या, तक्दीर बनाने वाले तुने कमी न की, तक्दीर अब किसको क्या मिला, ये मुकदर की बात है, यही तो, धाचुबे, शेर तुमने लिखा और याद इनको है, क्या करू, जब से तुम्हें देखा है, शेर अप्शारी तो क्या, मैं तो अपने आपको बोल गया हूँ, बहुत देर उचुकी है, मैं चलती हूँ, ओके, मैंने चोड़ गया ता हूँ, अमन, वक्त मिलते ही घर ज़रूर आना, बाई, ओके, बाई, तकदीर बनाने वाले तुने कमी न की, तकदीर बनाने वाले तुने कमी न की, अब किसको क्या मिला, यह मुकद्दर की बात है, अमन, आज तो बाल-बाल बजगा, यार, अगर तुने शेर नहीं सुनाया होता, आज तो भांडा फुटी क्या था, यह सागर के बच्चे ने तो जीना ही हराम कर दिया, यार, इसके बारे में कुछ ना कुछ नो सोचना ही पड़ेगा, ए, आइडिया, क्या? भाई को बोल की इसको उठवा दे क्या? अरे तु क्यों खामका जग्रा मोल लेता है, सागर वैसे भी दिलका मरीज है, इसका मतलब एक पाउ कबर में तो दूसरा पाउ केले के छिलके पर? ऐसे ही समझ ले, मैं चला बंबई, क्यों? यार, उस दूसरे पाउ को कबर में धका मानने के लिए यार देख आकाश, तुझे सागर की वज़े से पूजा का प्यार मिला है, हम? फिर क्या करें यार, इसकमभकत के बारे में? सुन, तुझे सागर की सारी शायरी याद करने पड़ेगी, किताब मैं तुझे दूँगा. ये भी करना पड़ेगा क्या? अरे आकाश, लोगोंने प्यार में जान तक दे दी, और तु शेर भी नहीं सिख सकता, चल, चलो, चल, आहट सी कोई आए, तो लगता है कि तुम हो, साया कोई लहराए, तो लगता है कि तुम हो, वह, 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 आहट सी कोई आए, तो लगता है कि तुम हो, साया कोई लहराए, तो लगता है कि तुम हो, जब शाक कोई हाथ लगाते ही चमन को शर्माए लचक जाए तो लगताए कि तुम हो यो रामा शरप यार का सवाल है यार जब शाक कोई हाथ लगाते ही चमन को शर्माए लचक जाए तो लगताए कि तुम हो सागर साब क्या लिखा व व व व…. एमन, याद होगया, एक और सुन, अरे फाप्रे, आगया और ययना मानो, हर सास के आने पे लगता ही की तो एमन, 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 उपन, सुनना अरे शुनना रूप इस पिज य याद होगे नहीं एमन, एमन, When आकाश, सुने देना, यार, मुझे बहुत नीद आ रही है देख, तु सरी राज शेर रियात करना, मैं खल सुवे सुनूगा मुझे शायर बनाकर, राद भथ जगा कर, फुद सो रहे हैं बहाने बनाकर रे सुने देना, थैंक गोड चला गया कुछ समझ मिनिया रहे यह लाइन कहां कीचियों वाह क्या खूब चड़ा है प्यार का रंग क्या मतलब यह के पूजा के प्यार ने तुझे बहुत जिम्मेदार इंसान बना लिया साथ बंबाई से बड़े साफ का ट्रंकॉल बड़े साफ का ट्रंकॉल चलिए हलो कौन अमन पेटा आप और माजी कैसे हैं बहुत अच्छे काम की प्रफेस कैसी चल रही है सब ठीक चल रहा है और वह हमारा गड़बडी आकाश उसका क्या हाल है अरे वह तो काम में हाथ बटा यही तो रोना है ना कि बैटा तुम्हारा है यह रोना है नहीं तो करो और घमन करो उस पर मैं तो उसकी रगरक से वाकिफ हूं जरूर कोई लड़की मिली होगी उसको गुमाने फिराने को जिसे यह काम कहता होगा अरे यार तुम क्यों मुझे डराती रहती हो नहीं नहीं आकाज जब तो आमान के साथ है वो गलत रास्ते पर कभी नहीं जा सकता और उसके साथ रहते रहते देखना एक दिन उपनी जिम्मेदारी के बोच खुद रठाना शुन करतेगा मैं तो भगवान से यही प्रार्थना करती हूँ कि यह दोनों दोस्ती के आटूट बंधन में इसी तरह बंदे रहे और दुनिया के कोई ताकत या मजबूरी इन दोनों को अलग न करे अगले बार जब भगवान की पूजा करना तो मेरी तरह से भी मांग लेना क्यों तुम नहीं मांग सकते मेरी सुनता नहीं तुम्हारी ज्यादा सुनता ना आकाश के रैडियो इसलिए नहीं उसकी मा का पती हूं इसलिए जाओ अबाई आकाश ऐसी कौन सी जरूरी बात है जो तुम मुझे टेलेफोन पर नहीं बता सके और मुझे आ फॉरन बुला लिया पुझा वो एक पहली है जिससे सुल जाने के लिए मुझे तुम्हारी मदद चाहिए वो अब मैं तुम्हें कैसे बताऊं की अब एक कोफी और तुम क्या लोगी ओल सपाट पुझा जैसे की आकाश हाई वाट फ्लेसर प्राइज तुम्हा कैसे बुमने आही हूँ प्रॉमने आही हूँ इसकाइव में ठेहरी हूँ लेकिन तुम मुझे बताए बिना बंब से गाएब होगे अब मेरे इतने सारे फैन है अब मैं हर किसी को थोड़ी बता हूँ कि मैं का जा रहा हूँ वादे वे यह पुझा पुझा दिस इस मिनका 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 दिस पुझा दिल बहलाने के लिए ये खिलोना बहुत अच्छा है एन्यवे कम अन मील पाई फैंस आप चली मैं आप चली मैं हो ना यह आती है मीना और शार्ट नमस्ते नमस्ते अकाश पुझा मेरी बात तो सुनो पुझा कुछ नहीं सुनना मुझे पुझा मेरी बात तो सुनो पुझा कौन थी वो लड़की मेनका थी मेनका हो या शुर्पणखा तुम्हारी कौन थी काकी दादी मामी चाची वो मेरी फैं थी पुझा पहां थी तो सीलिंग से लेटकती, गले में क्यों लेटक रही थी? पुझा, अब मैं तुम्हे कैसे समझाओ कि… कुछ समझाने के जौरत नहीं है, सब मालूमें मुझे, सब मर्देग जैसे होते हैं, जहां लड़की देखी फिजल गए कमाल है पुझा, शक की भी हद होती है, मैं अपने परिशानी के हल टुणने है था तुम्हार बास, और तुम किसी और इटाक बेल चल बैठी तुम्हे क्या परिशानी हो सकती है? अब तुम चैन से बैठो, तुम्हे तुम्हें सुनाओना बताओ दरसल मेरा एक जिगरी दोस्त है, उसे एक लड़की से इसकतर महबत हो गई है, कि उसने प्यार को पाने के लिए गुम्हाम आदमे की नाम का सहरा ले लिए किसी दूसरे की नाम का सहरा? हाँ क्यूं? क्योंकि उस लड़की को पाने के लिए कोई दोसरा रास्ता नहीं था तो इसमें परिशानी की क्या बात है अब वो इस बात से डर गया है कि अगर गुम्नावाद में की सच्चा ही सामने आ गई तो उस लड़की के दिल में उस लड़के के लिए नहीं प्यार रहेंगा नहीं इजद अब तुम ही बताओ लड़का क्या करे मेरे खायल से तुम्हारे दोस्त को उस लड़की को सचा ही बता देनी चाहिए तुम्हारे दोस्त उसे सचा प्यार करता है न? हाँ करता है और वो लड़की भी उसे प्यार करती है? हां करती है तो फिर उसे क्यों करेगी तो फिर आजी मैं उसे खत ले दिता हूँ पूजा इस खत को पढ़ कर शाद तो मझे कभी माफ न करो क्योंकि मैंने तुम से चल किया मैं रेद की बुनियाद पर अपना घर बनाने चला था मगर यह भूलिया था कि वक की लहरे उसे कभी न कभी मिटा देंगी मैं वह बदकिस्मत इंसान हूँ जिसकी अपनी पैचान होते वे भी उसने अपने महबूर के दिल में उतारने के लिए एक अंजान आदमी का सारा ले लिया क्योंकि मैं सागर नहीं हूँ मैं अकाश हूँ, अकाश वर्मा मेरा प्रेम पत्र पड़कर क्या तुम ना राज्य ना वाना अदलक्षमी, सर जी, कहां जा रहा हूँ यहां कर सर जी का लेटर हूँ, पुजा में हम सब को देने को जाता जी अच्छा, लाव मुझे देदू, मैं देदूँगा जरूर पड़े तो बरतन मानना जड़ो मानना वगर वगर अगर अगर यह सब कुछ तुम करने को तयार हो तो मैं तुमसे शादी करने को तयार हूँ, जल्दी जवाब देना, यह शर्त मनजूर है या नहीं अकाश मनजूर है आमन् Holle आमन् आमन् man Singh आमन् आमन् आमन ya टिक माशनुर ओगया दिख र माँ अमा ऐके लाकार्गा तु conspiracy क्रें तुत्व अब और क्या वाच भी ने आद़ाड़ कि यार तुर सन अब चल्च agreed तुन्हें पताईनिया रहे वाच मैशन कहा बच ने एक वह वी प्रत पड़े अल्याद किया गाल पाप हो वो … भुटू पजा रहा हा गया? पास हो गया कौन? वो संडर कौन लेंडर? ने लेंडर, लेंडर तूह करी कितर अल्याद कि यह टैंडर, टैंडर पास हो गया कि इनके देखने को आंके तरस गई है पता नहीं बिचारों घर का खाना मिलता है की नहीं मिलता है एक एक दिन एक यूग की तरह बीतरा है पता नहीं मेरी आंक के तारे मेरी राज दुलारे ये बिचारे कोई से होंगे क्या है तुम क्यों से मैंने तुम्हारे मुझ पकड़ा हुआ है नहीं मेरे को बहुत मज़ा है वाकरी तुम दोनों के बगर घर काटने को दोड़ता है पूरे घर में सनाट अचाय हुआ है घर में अरे पूरे शेहर में सनाट अचाय हुआ है शेहर में अकाश बिटे, अखबार में तुम्हारे लिए वांटेड आई है, कि ढूंड कर लाने वाले को मुह मांगा ये नाम मिलेगा लेकिन मैंने सख्या, कौन सा काम किया जो लोग मुझे शेर वे ढूंड रहे है, कौन ढूंड रहे है एक हो तो बताओ, शेर के हर लंबी, नाठी, मोटी, पतली, उड़ती, बैटी, आती, जाती, हांस्ती, रोती, हर लड़की दुर्भी लेके तुम्हें तलाश कर रही है मैंने छोड़ दिया है, अरे लेकिन ये क्यों उसने, अरे ने कुछ खिला है, अरे चुप कर रहे ये वादिया, ये ठंडी हवाई ये देखर तुम्हे कुछ याद नहीं आता क्या? जब हमारे शादी हुई थी और हम हानीमून मनाने के लिए आये थे तो कम लोड़ कर अंदर दुबू के बैट रहे थे और प्यारी प्यारी रोमेंटिक बातें कर रहे थे वो बातें पिर नहीं हो सकती? नहीं क्यों? अरे कुछ तो इन सफेद बालों की शरम करो मैंने केभी काले बालों की शरम ने कीत तो सुभयत बालों की कुण शरम करें मैं क्यों ूं क्यों करूं बई ? इसलिए का अब हमारा जमाना नहीं रहा है अब हमारे बच्चों का जमाना आ गया है यहार यह बच्चे क्यों पइदा होती ह coalition होते हमाई यह दाल अपने घर के पतीले में कितने वादी है आपकाश आकाश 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 कहाँ चले गें कान हो तुम लोग में अपना हम लोग चोर हो एसी उमर में चोरी करते हैं शरम नहीं आती इन कपड़ में चोर लग रहे हैं आज कल के चोर तो इससे भी अच्छे कपड़े पहन कर गुमते तुम लोगों का क्या भरोसा वेटी बेटी मैं तुमसे कर आऊ उधर क्या देख रही हो तुम मुझे बेटी गयते उचरम नहीं आती लेकिन आकाश को तुम कब से जानती हो तुमसे मतलब तुम कौन होती है मुझसे पूछने वाली हां मेरे ममी डैडी क्या है तुम क्या आके फाड़े फाड़े देख रहे हो अरे कुछ बोलते भी नहीं अगर मैंना होती तो यह दोनों पूरा घर साफ कर देते पूछा यह मेरे ममी डैडी है होंगे तुम्हारे ममी डैडी क्या कहा है ममी डैडी हाल्ट अबोट टन फोर्ड मार्च बस तो हम लग इनके कपड़ में तुम्हें चोर नजर आते हैं जी नहीं मुझे माफ कर दीजिए वो गल्दी तो सभी से हो जाती है ना छोटों से बड़ों से इनसे हाल्ट तुम्हारे बार यह तुम बूचो आका कब से जानती हो जब से मैं यह आया था तुम्हारे नाम क्या है पूजा इदर इदर तुम इदर देखो और आपकी कोई तारीफ मैं एक बुक स्टॉल चलाती हूँ और घर पे मा है छोटा भाई है और अब यह पास हूँ और अरे पूजा तुम कब हैं सब ठीक है ना अच्छा तो तुम भी इस साजिश में शामिल हो चलो मेरे साथ अरे मा तुम चलो चलो तमाम गवाहों के बयाना सुनने के बाद ये आदालत इस नतीजे पे पहुंची है कि मुल्जिमा पुजा ने आकाश के साथ प्यार करने का संगिन जुर्म किया है किसलिए ये आदालत मुल्जिमा को और आकाश को सारी जिन्दगी शादी के आटूट बंदनों में बंदे रहने की सथा देती है आदालत के पैर चुब जाएंगा फॉरण आप कहा आप शादी आदे मारूंगा है कभी मा क्या देख रहे हो नहीं देख रहा हूं कि ये मेरे घर में बहु बनकर कब आएगी अमन बेटा इस नेक काम की शुरुआत तुम्हारे जुम्हें है माजी आप तो जानती हैं कि पूजा और आकाश एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं हां बेटी और ये भी जानती हूं आकाश एक करोड़ पती का बेटा है तरती हूं कहीं ये अमरी गरीबी की दिवार माजी जिन्होंने इस लावारस को अपने दिल में जगे दी इस मोकाम तक पहुचा है उनके लिए धन दौलत अमीरी गरी भी कोई माने नहीं रखती पुजायद घर में बहु बनकर राज करेगी बलकों पर बिठा कर रखेंगे बाबा ममता के च्छाओं में छुपा कर रखेगी मा और आस्वान पर बिठा कर रखेगा आकाश बस बेटा बस जिनका तुम जैसा आजीज हो उनकी पहचान तुमसे बढ़कर और क्या हो सकती है मुझे ये रिष्टा मन्सूर है मा जी आपने हां कहकर इसका भी बेटे की इससत रख ली मैं चलता हूँ मुह मिठा तो करते जाओ नहीं मा जी मा और बाबा के साथ ही मुह मिठा करूगा अभी तो वो हां सुनने के लिए बेचैन होंगे अच्छा बेटा अच्छा अमन अरे पूजा तुम हां मैं वो चाबी भूल गई थी वो लेने आई अमन नजाने मेरा तुम्हारे किस जनम का रिष्टा है समझ में नहीं आता है इस रिष्टे को क्या नाम दो कुछ रिष्टे ऐसे होते हैं पूजा जिन्हें नाम न देने ही बेटर है आओ बेटी इसे पहन लो बेटी हमारे खांदान की निशानी है जो होने वाले बहु को दी जाती है आज से इस पर तुम्हारा राजिकार है आज से पहले उस पंडित को तलाश करूंगा कौन से पंडित लेकर जल्दी से शादी के फेरे करवा देता है अच्छा तुमने रिष्वत दीती लो पंडित अगर रिष्वत नहीं लेता तो क्या आपमें शादी हो सकती थी साज जनम में नहीं हो सकती है अच्छा आज चल ले ले चल अमर क्या आज शाम को घर जल लिया जाना क्यों अज शाम की मैंने तीन टिकते बुकी हैं पंकर जुदास के शो के लिए तीन टिकते हैं हाँ मैं तू और पुझा अरे नहीं यार तू चले जाना क्यों आज शाम को आकीटेक घर आ रहा है उसके साथ मीटिंग है तू चले जाना मैंने आ सकता अच्छा सुन यार चलना अब इतना काम क्यों कर रहा तू अरे तू जाना यार मैं शाम को मिलूँगा ठीक है सुन ढटके काम करना जा रहा हूँ भाई सेयो दोस्तो एहसान मन हूँ आपका कि आपने मुझे फिर याद किया आज में खास आप लोगों के लिए एक उभरते हुए नौजवान शायर जनाब सागर की एक नजम पेश करने जा रहा हूँ मुझे उमीद है कि आपको उनका कलाम जरूर पसंद आएगा तो पेशे खिदमत है जनाब सागर की ये नजम जिये तो जिये कैसे दिन आपके जिये तो जिये कैसे दिन आपके जिये तो जिये कैसे दिन आपके जीए तो जीए कैसे दिन आपके कैसे कहों बिना तेरे जिन्दगी ये क्या होगी जैसे कोई सजा कोई बत दुआ होगी जैसे कोई सजा कोई बत दुआ होगी मैंने किया है ये फैसला जीना नहीं है तेरे बिना जीए तो जीए कैसे दिन आपके जीए तो जीए कैसे दिन आपके जीए तो जीए कैसे दिन आपके जीए तो जीए कैसे जीए तो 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 जीए अईयो रामा, अईयो रामा, अईयो चवन्नी, यह आजकल भिकार भी ने लेता, हम लेता, लक्षुमी को ना ने बोलना हा, मुत्तो कोडी कववाडी हडा, अईय, सबसे बड़ा रुपया, नहीं, ज्यादा लाला जाच्छा नहीं, आका सर्जी, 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 देखो तुमारे पैंड में पचार्स रुपय का नोट मिला जी, रखले, पुछ के लेना अच्छा रहता है जी, अमन केदर है, अमन सर को सुभा सुभा रेडियो कर कही भार चला गया जी, आयय, पास पैसा, इस पैंड में शेर बढता, इसमें गटता, यह प को तुमार लगता है जी, यह तो किसी शो का टिकीड लगता है जी, अभी बास ही, आमको नहीं मंगता, जान दे तरह सब आई साकता है, सुझाया जी, के तुछ इकांस मिला जी, आमन सर जी के पैंड में से मिला जी अकश, अमन, अमन को आना होता, तुमेर साथ निया आता वो, मैंने उसे अभी-अभी वहाँ देखा था, वहम है वहम आज चाम को हांकीटेक घर आ रहा है, उसके साथ मीटिंग है, तू चले जाना मैंने आ सकता आखर अमन ने मसे जोट के मोला, क्या कारण है वह आज कुल मसे दुर-दुर क्यों रहे लगा है खुद समझ मने आ रहा खुद समझ मने आ रहा अजि पुजा, बिटिया, आज का बोसं बड़ा ख्राब है, जर्दी जर्दी दुपर बं करके गण सरी जादा बस जा रहे हूं काका अच्छा ठीक है ठीक है अबे और करवा जल्दीकार बाबुजी कर चाहे दे और समान अंदर राग रेख चाही कि तुरी बट्साद का तुर्दीकार हाई अर्या पूजा पिट्या तुम लो गुदर का चाह रहे हो फीर चाहो दे अंदर आजो इस स्मॉल्दम में तो चाह दिने का मज़की जोला है आजा पिट्या आजा पिट्या आजा पिट्या बैट्टो बैटो बाबुजी बैटो अबयो कलुआ जरा दो चाहे देना इदर अभी लाया जल्दीकार जल्दी किया हुआ हाँ कुछ नहीं तब इत्तो ठीक है ना पुजा बिटिया आज कल परदे से बाभू नजर नहीं आते वापिस लोड़ गय क्या नहीं तो पूजहर, ये किसके माद कर रहे हैं ? अमन की क्या ही अमन को जानते थे? Sach잡, अमसा भूल सकते, लेकर ऐसा ग राख नहीं भूल सकते, वो अकसर यहां आते थे और अपना वक्त बिताते थे और हमारे धंदे को चार-चल लगाते थे वो कैसे ? वो ऐसे, साइ इधर नजर उदर साइ इधर नजर उदर और मिल तीस रप्या चार आने क्यों पूजा भी चिया लेकिन तुम क्यों असर है वो क्या हुआ जब यवाद मुझे काका से मालूम पड़ी तो मैं आमन की ख़वर लेने सीधा हैं चलियाई लेकिन जब उन्होंने तुम्हारे बार में जिकर किया कि तुम उन्ही के शहर के हो उनके रोज के मिलने मालों में से हो तो मेरा घुसा एक बैठका पुझा की दुकान की तरफ क्यों देखते रहता था जहां तक मेरा ख्याल है अमन किसी सागर नाम की शायर को जानता है नहीं और अगर जानता होता तो यह राज अपने जिकरी दोस्ते कभी न चपाता क्या हो मुझे जाना है लेकिन बारिश तो रुखने दो पहले ही बहुत देर हुचकी है अगर और देर हो जाएगी तो खासा बुझाएगा क्या है जाएगा झाल झाल जिनाब सागर साप, आदाब, नाचीज आपसे अपना तारूफ खुद करवाती है नाम है पूजा, पुटी के विलसन कॉलेज में पढ़ती हूँ आपके शेरोशायरी की मुरीद हूँ अकसर सहीलियों को आपका कलाम पढ़कर सुनाती हूँ सुनकर जब आपकी तारीफ करती हैं, तो दिल खुशी से छूम उड़ता है जनाब सागर साप, आज आपकी नजम गाकर जो शोहरत हासिल हूई उसके असली हगदार आप है क्योंकि ये आपकी अनमल खजाने में से थी इनाम लेते हुए खींची गई तस्वीर की काटिंग भीज रही हूँ और आपके लिए एक तौफा हुजूर अमन साप, और सागर, अनीस का सलाम कामयाबी पर कामयाबी मुबारक हो आपका लिखा हुआ नया आइडिशन तौफान सागर खूब जोर शोर के साथ बिक रहा है जिसकी स्टारी रॉयल्टी आपके हुप्न के मताबिक मैं फादर डिमैलो के स्कूल में बवक्त पहुचा देता हूँ, आपका हमराज अनीस हो सकता है तुम इस हकीकत को जानने के बाद मुझे कभी माफ ना करो तो सिर्फ एक सपना समझ कर भोल जाना और अगर तुम मुझे माफ कर दोगी तो मैं समझेगा तुम्हें मेरा प्यार मन्सूर है अब मेरी समझ में आया कि पुझे मुझे अस तक सागर क्यों समझती रही कर रही दोओता है कि आपकाश तू अपनी दोस्की मुखबत का प्यारा आकाश तूने अपनी दोस्की जिन्दगी में जहर घोल दिया आकाश तू दोस्की के नाम पे कैसा बदनमाद दाग है जिसे तू तो क्या भगवान भी नहीं मिटा सकता नहीं नहीं वेटर यह सर पोदल लाके यहां पर रख दो माप की जिगह सर आप पहले कापी पीचुके तेखो जो मैं करता हूं वह करो पाटली लाके यहां पर रख दो यार ओकी सर जो नहीं वह कर प्लाक लेबल की वेटर एक बात बता जिस नाम का लेबल है इस बाटली पर उसी नाम की शराब भी इनांद है जरूर है लेकिन अगर लेबल कुछ और हो और शराब कुछ और हो तो यह कैसे हो सकता है नहीं हो सकता है लेकिन अगर हुआ तो इस तो दोके वाले बात होगी दोका वाँ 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 क्या बात कही है दोका ही तो हुआ ना यार उपर लेबल कुछ और अंदर शराब कुछ और पीने वाला दोके में तो पिलाने वाला दोके में लेकिन बनाने वाला टेराना दोके बास Hahahaha Arkashi यह देखो, इसका सारा लेने आया था, इसने भी धोका दे दिया चलो, चलो, मेरे साँ चलो कौन है? सर जी मैं लक्षमी मैं समझा आकाशा है आकाश सर जी तो रंगी नदमी है जी कही न कही रंग जमारते होंगे आप अपनी निंद क्यों कराब करता है जी खाना का किस हो जाओ नहीं लक्षमी, मैं आकाश का इंतजार करूँगा लेकिन सर जी आकाश है बोला ना लक्षमी मुझे आदत है उसका इंतजार करने की तुम जाके सोजाओ ओके, गुणनेट सर आकाश यह क्या हुआ कहता तू, तू ठीक है न? हाँ, अब ठीक हो आखिर हुआ क्या है? धोका धोका? हाँ साकी ना जाने किस महबबत में असली लेबल दिखा दिखा कर धकली जाम बिलाता क्या? मैं क्या? मेरी जगा कोई भी होता? तो उसकी भी यही हलात होती धकली जाम, साकी, धोका अखिर यह सब क्या है? क्यूं? मेरी आखों में तुम्हार रिस्कियों का जवाब है जब कभी पढ़ लोगे तो तुम्हें इस्कियों का जवाब खुद भाखुद मिल जाएगा अरे तू मुझे अपनी आखों से क्या पढ़वाना चाहेगा? तू तो अभी तक नशे में चूर है अपने कपड़ों की हालत देख यह सब किसलिया आकाश? पता है तेरी फिकर में मैं राद भर सोय नहीं सब जगे फोन किया पूजा को भी नहीं पता था कि तू कहा है मुझे सिर्फ इतना बता दे यार कि तू कहा अटका हुआ था वहीं जहां मुझे शाहिद हमेश आटके रहना चाहिए था आकाश क्या तू वहीं आकाश है? नहीं मैं वह आकाश नहीं हूँ क्योंकि अब इस आकाश पर च्छाएवे बादल हट गया है और सुलिष की किर्णों में उसे हर चीज साल्सक्तिक है तरी आटके जाएंग मुझे अभी यकीन नहीं आरा आखों पर, लेकिन मैंने यह सब देखा है, they were behaving like lovers हलो, कौन चामेली, मैं पूजा बोल रही हूँ, पूजा जी, बोलिये जी, क्या मैं आकाश से बात कर सकती हूँ, आकाश सर जी तो घर में नहीं है, कहां गए है, मालूम नहीं बोलके नहीं गए जी, अमन है, आमन जी तो साइट पचले गए जी, ओ, वैसे तो जिन्दगी में बहुत तयराकी की है, लेकिन तुम्हार साथ तरने का मज़ा कुछ हो रही है, आकाश, तुम जुतने ही नशीले हो, उससे कहीं ज्यादा तुम्हारी बाते नशीली है, सुनका नाशर सचा जाता है, रेली, क्या हुआ, तुम तो गेगल कीत्रा रंग बदलते हो, अभी अभी तो कितने रोमैंटिक थे, और आभी मूड आफ कर लिया, क्या बात है, तुम्हार में जा, मैं आता हूँ, मुझे माफ कर दे, पुझा, मुझे माफ कर दे, यए, यजूच Jest झी माफ कर दे, तुम्हार सुनके पीक WILL झाप कर दे, तुम्हार, रष़ होोोग LE दे, ङIGS Mze टिझा, गफ वाफ कर दे, तूझा, बांग तुम्हार पुजा, तुम्हारे शिट सही निकला रेनू, अगर मुझे आपनी यकीन नहीं आता, मेरा सागर ऐसा नहीं हो सकता, मेरा सागर ऐसा नहीं हो सकता पुजा, बी ब्रेव, हिमत से काम लो, मैं तूट चुकी हो, मैं तूट चुकी हो, प्लीज पुजा हलो, हलो, मैं अमन बोल रहा हूँ, मैं पुजा से बात कर सकता हूँ, एक मिनिट, पुजा, पुजा, अमन का फोन है हलो, हलो, पुजा, मैं अमन बोल रहा हूँ, तुम आकर से मिली? नहीं, क्यों, तुम आकर से क्यों नहीं मिली, पुजा जरुड़ा ती नहीं, आलो, पुजा, पुजा मुझे कोई दे दे जहर, हस के मैं पेरूँगी मुझे कोई दे दे जहर, हस के मैं पेरूँगी हर दर्द सहलूँगी, हर हाल में चेलूँगी दर्दे जनाए, सहना सपूँगी तेरे बिना मैं रहना सपूँगी जे तुझे कैसे बिन आपके जे तुझे कैसे हरे बिन आपके जे तुझे कैसे बिन आपके देखके ओ मुझे तेरा बन के चुका देना जे तुझे कैओ मुझे तेरा पल के चुका देना याद बहुत आए तेरा मुस्करा देना कैसे बिन आए तेरा मुस्करा देना वो मेखिलात है वो मुलाकात है जिये तो जिये कैसे बिन आपके जिये तो जिये कैसे है बिन आपके जिये तो जिये कैसे बिन आपके जिये तो जिये कैसे बिन आपके नफलत कनाटक करना जितना मुश्किल है आकाश प्यार कनाटक करना उसे कहीं ज्यादा कटन है हाँ? हाँ आकाश तुम सिर्फ मुझे ही नहीं उस पचारी पूजा के साथ-साथ अपने आपको भी धोका दे रहे हो धोका? हाँ धोका क्या तुम मुझे बता सकते हो कि तुम्हाई जिंदिंग मेरी क्या यह मेत है आके क्या सामज रख है तुमने मुझे तुम्हारी इश्की सत्रंच का एक मामली सा मौरा जिसे तुम जब चाहो जहां चाहो इस्तमाल कर सकते हो मैंनका जो खुद तक दीर कहा तो मौरा बनके रह गया हो वो भला किसी और को क्या मौरा बनाएगा? इन बचकर्णी तरीकों से तुम सिर्फ मुझे ही नहीं आपने आपको भी पूजा की नज़रों में गिरा रहे हो एक उरत को दूसरी उरत के खिलाफ क्यों इस्तमाल करना चाहते हो? आखर क्यों? क्या तुम इतने गिर गया हो? क्या अब किसी की मौबत की लाइकी नहीं रहे? हाँ हाँ मैं गिर गया हूँ अपनी ही नज़रों में गिर गया हूँ वह वह रूपिया तो दूसरे का नाम उधाल लेकर उसी के नाम पर ठागड़ रहा हूँ देखो मेरी सिद्ध की इतनी उलच करी है कि अब उसे सुर्चाने वाला भी तुम्हारी तरह उलच करें जाएगा चेको मुझे अपने हाल पर छोड़तो को को इसलिक में लोड़ तुमने पेशक कभी मुझे अपना ना समझाओ लेकिन मैंने तुम्हें कभी गैर नहीं माना तिल में जब दर्द ज्यादा बढ़ जाता है इंसान कभी-कभी उसी में जूपकर माच जाता है हम प्यार ना सही दर्द तो बाट सकते हैं काश तुम मझे समझ सकते इससे पहन लो बेटी हमारे खांदान की निशानी है जो होने वाले बहु को दी जाती है आज से इस पर तुम्हार आधिकार है बेटी तही दिनों से देख रही हूँ तु खोई-खोई से रहती है आखर बात क्या है कुछ भी तो नहीं माँ सब कुछ ठीक है सब ठीक नहीं है बेटी तु अपना दर्द दुनिया से तो छिपा सकती है पर अपनी माँ से नहीं क्योंकि दर्द के रिष्टे का जनम भी उसी समय हुआ था जिस समय मैंने तुझे जनम दिया था हाँ हाँ बीजी मुझसे ज्यादा तेरा दर्द और कौन समझ सकता है अपने आपको संभार साब ठीक हो जाएगा अकाश अंदर कितना मज़ा रहा था तुम भाग क्यू चले आएग मैं इनका अज किलमजे कुछ पी अच्छा नहीं लगता पूजा वाँ काश साब क्या खुबसूरत अंदाज है प्यार का वही घिसाब पिटा हजार बार दोराया हुआ ना आप बदले ना आपका प्यार सिर्फ शकले बदलती गए तिल तूटते गए लेकिन आप अपनी जगा काइम रहें प्यार करना तो कोई आप से सीखें बाइद वे यह आपकी बॉमे वाली फैन है ना फैन यह क्या के रही है मैं इनका इनका कुसूर से वितना है कि यह जरूरत से ज्यादा भोली है मैंने इसे सिर्फ एक चुड़ा तक जूट कहा था कि मैं इनका सागर हूँ और इनोंने यकीन कर लिया अवत कि यह चरूरास सेड़ा यकीन नहीं आता तो एस नाटक के राइटर अमन वरमा से जाके पूछिय है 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 हुआ जयरे बने वो गषलाअ चलार नहीं करीगा तो क्या मैं करूगा चाहिए उसी से पुछिए, उसी ने किया है, चाहिए मैं आपका सागर वगर नहीं हो ये रख लो, शैद इनके काम आजाए, पूचा नहीं मन का, उसे मत रुखो, वो आज अपने सागर से मिलने जा रही है कॉछा तुम, आज कुद्रत ने भी तुम्हेरा खूप साथ दिया अंधेरे में शर्म से तुम अपना मूद तो छुपा सकते हो प्रोश्नी में शैद तुम उझसे आखें नहीं मिला पाते लेकिन पूचा मैं तुम से अपने दिल का सारा हाल बया करती रही तुम्हें अपना हमदर्द, अपना हमराज एक अच्छा दोस समझ कर कितना नास था मुझे तुम पर और तुम्हारी दोस्ती पर तोड़ दिया तुमने मेरे विश्वास को क्या खूब सिला दिया तुमने मेरी दोस्ती का मैं लुटती रही और तुम चुप-चाप तमाशा देखते रहे सिर्फ तमाशा ही नहीं तुमने मेरे प्यार को सरे बाजार निलाम कर दिया है किस हक के बिना पर तुमने अपने आवारा दोस्त को मेरी जिन्दगी में सागर बना कर भेजा और मुझे एक दिल भैलाने का खेलो ना जब जी चाहा खेला और दिल भर गया तो तोड़कर भैंक दिया क्यों किया यह सब कुछ तुमने क्या मिला तुम्हें जूट बोलकर अपने अमीर दोस्त की शाबाशी जिसके अहसानों तले तुम्हारी जिन्दगी तभी हुई है या अपनी सूनी जिन्दगी को दल्चस बनाने के लिए एक रोमांची कहानी मता हो, क्योगे जिन्दगी जिन्दगी क्योगे पी य। हा-ा-ा-ा-ा-ा-ा-ा आ कि ए 2 अ ह đi ас कल सब dif सब fps हुँ हुँ अमन ही मेरस अगर है अमन! आकाश! क्यारो तुन लोगी दर बाहर चलो मैं देखता हू तुम भी क्या हुआ? वासूम ने तेरा? तो के बाज सब कुछ जानते हुए भी अंजान बन रहा है पूछता है वास। पूछा की जिन्दगी से खेल कर तुझे शर्म नहीं आई? क्या बिगाड़ा था उस मासूम ने तेरा? ओ, मैं तु सोचा कोई तूफान आगे था। अगर तूफान आता तो थम जाता। तुने तो कहड़ा दिया है। रिलाक्स है, रिलाक्स। तु तु मुझे अच्छी तर से जानता है। मेरी जिन्दगी मना जानी कितनी पूजा आई और गई। और वैसे भी और किसी का प्यार मेरे लिए बेडिया बन जाए। तुम इससे तोड़ दिया करता हूँ। आकाश। इसलिए आज तक जो तुने किया वो सब जूट था, फरेब था नातक था। पूजा से प्यार का दावा एक नातक था। उसके प्यार का मुझे ही यकीन देलाना एक नातक था। माँ और बाबा के सपनों का साकार करना एक नातक था। उसकी माँ को शादी का रिष्टा भिजवाना वो भी नातक था। हाँ हाँ, वो सब नातक था। आकाश। कि यes मरमारे दोस्ती के कि वजह कुछ करें सबाद कि अब कर दोस्ती के तो कि मुझे अब हरु में यह स्थें उससे पुछ मेरी खुद्दारी तेरी ये जलील हरकत में मुझे पूजा की नजरों में इतना गिरा दिया है कि मुझे खुद अपने आप पर नफरत होने लगी है मेरा जमीर मुझे धितकार रहा है तेरी वज़े से मुझे शक और रुस्वाई के कटेर में खाना कर दिया गया तेरी वज़े से आकाश आकाश अगर मुझे पता होता कि तेरी दोस्ती की वज़े से मुझे ये दिन देखना पड़े तो मैं तेरी तरफ दोस्ती का हाथ कभी नबढ़ाता किस दोस्ति की बात कर रहे हैं तुम हां हां हम दोने के बीच में ऐसी कोई बात नहीं थी जो चुपी वी हो अरे हम तो वो दोस्ते जो एक दूसर पर मर मिखते तो भी कम था फिर तुने आज सक इतना बड़ा राज अपने तक कि क्यो रखा मैं पुर्सा क्यो रखा कि तुझे मुझे बड़ो सा रही था यह तुने सौच लिया कि अगरी राज मुझे खुल जाए तूख जोगा बिखार जोगा नहीं है मर वर्मा अकास वर्मा इतना कमसौर नहीं है राज कौन सा राज बढ़ी राज जिसने हम दोलों की सिंदेगी में तुफान काड़ा कर दिया क्यों नहीं बता कि तुझा से महबत करता है कोई जवाब है इसका दिर बास क्यों तुने मेरी सचाई का पुझा तक नहीं पॉसे दिया कि मैं उसका सागर नहीं हूँ कोई जवाब है इसका तुन दिर बास क्यों नहीं बता के तुझा पुझा का सागर है कोई जवाब है इसका तुझा का तुछी देता हूँ महरे अकाश को हमेशा खुष ने जाथा था तो हमेशा खुछ अब हम इस चक्री से निकल सका लेकिन तेरे इस चक्रवी दोड़ने के लिए मुझे पुझा के दिल तोड़ा क्या विभी तुझे सच्छा हइसे इंकार है क्या तो कि नह de хорош थाता है हम्हें सागर हूँ वही वो बदनसीब सागर हूँ जब पूजा से प्यार करते हुए भी उससे अपनी मुहबत का इजार ना कर सका लेकिन जब मुझे पता चला कि तू भी पूजा से प्यार करता है तो मैंने अपने खुआशों को अपने अर्मानों को अपने सीने में दफन कर दिया हरे बजबन से लेकर सुख दुख मेरे साथ आख में चोली खेलते रहते हैं लेकिन दुख का साय तो तेरे से कोसो दूर है अगर तुझे पूजा का प्यार ना मिलता तो तू ये सद्मा हरगिस बरदाश ना कर पाता इसलिए मैंने फैसला किया कि मैं अपने प्यार को दोस्ती के लिए खुरबान कर दूँआ अमर आकाश आकाश तेरी खुशी में मेरी खुशी है मैं तो वो इनसान हूँ जिसे कदम कदम चलने के लिए इस पैसागी का साहरा लेना पड़ता है अला मैं किसी का साहरा कैसे बन सकता आकाश सिंदगी में तुने मुझ पर बहुत अहसान किये एक आखरी अहसान करते दोस्त तुझे मेरी दोस्ती का वास्ता पुजा को अपना ले पुजा को अपना ले वा मानती हू तुम दोनों की दोस्ती को दोस्ति क्या होती है ये कोई तुम दोनों से सीखे। अमन साब, आपको अपने दोस्त के नजरों में महत बनना था ना। सो आप बन गए अपने प्यार की कुर्बानी दे कर। और आकाश साब, आपने तो महंता की हद कर दी। अमन साब को उनका प्यार लोटा कर। मेरी भी अपनी मर्जी है, अपनी चाहत है, अपने वजूद है। तुमने कितनी आसानी से अपना फैसला सुना दिया मन, ये भी नहीं सोचा कि जब पूजा का सामना इस हकीकत से होगा, तो उस पर क्या घुजरेगी। अपनी नजरों से गिर जाएगी वो, अपने आप से ववा कर पाएगी। और नहीं आकाश से। सिर्फ एक बार, एक बार कह दिया था कि तुम ही मेरे सागर हो, तो मैं सब कुछ कुर्बान कर देती तुम पर। मर्दों के लिए प्यार, चजबात की किताब का पन्ना पलट न भर हो सकता है। और और उरत के लिए उसका सारा इतिहास बन कर रह जाता है। और मेरे इतिहास का पन्ना पलटने का हथ मैंने किसी को नहीं दिया था। पूजा, पूजा तुम नहीं जानती है, अमर मुझसे कितना प्यार करता है। बचबच से लेकि आज से अपनी हर चीज, हर खुशी मुझसे बाटी है। लेकिन वह यह नहीं जानता कि दुनिया में एक ऐसी भी चीज होती जो बाटी नहीं जा सकती। वह है प्यार, साजन का प्यार। अगर आज तुमने अमर्ब के सचे प्यार कर ठुकरा दिया। तो तुम सिंदेगी पर पच्छावे के आग में जुलसी रहोगी। और वक्त निकल जाने पर तुम कुछ ने कर पाऊगी। कुछ ने कर पाऊगी पूजा कुछ ने कर पाऊगी। अगर तुझे पूजा का प्यार ना मिलता तो तु ये सद्मा हर्गिस बर्दास्ट ना कर पाता। इसलिए मैंने फैसला किया कि मैं अपने प्यार को दोस्ती के लिए कुर्बान कर दूँगा। हाँ मैडम ये देखे ये बहुत अच्छा है। ने ये ने ये दिखाए। सुनिये। जरे देखे तो कैसे लग रहा है। बहुत खुब्सूरत बहुत लाजवाब। है ना। तुम पहनोगी तो दिन में चौदमी का चान नजर आओगी। मैं। बहुत देर बात पता चला है तुमको। आपके बारे में नहीं कह रही हो समझे। मैंने कहा के तुम मेरे बारे में कह रही हो। हाँ मा। अरे आकाश। हलो डड़ी। अरे तुम को मैं। बस अभी अभी। कुछ खबर भी नहीं की। आप लोग की यादा ही तो चला आया अच्छा चलो शुकर हम दोनों की याद तो आई लीजे समा लिए अरे देखो वो साड़ी दो आकाश ये देखो साड़ी अपुजा के लिए देखो ना कितनी खुबसुरत लगेगी इन्हें पहने के बाद और ये जेवरात इन्हें पहन के तो बिल्कुल अपसरा लगेगी है न माँ और अरोत की पसंद है और थी जाने अच्छा माँ मैं अकाश जी बातें बना कर तुम अपनी मा को बेखु बना सकते हैं अपने बाप को नहीं एक बात काँ इनसान के अगर दिल पर बोजू न तो उसको कह देना चाहिए कह देने से वो शब बनकर भाप बनकर जबान के सते से उड़ जाती है मैंने जिन्दगी में तेरी हर जिद मानी है तेरी हर बात मानी है मैंने एक बाप बनकर नहीं एक दोस्ट बनकर क्योंकि मैं इस चेरे को हमेशा मुस्कराता हूँ देखना चाहता हूँ फिराज, आज इन आखु में आंसु क्यों है ये बता दैरी, कभी कभी दिल के पैमानों में खुश ही इतनी बढ़ जाती है के खुद बखुद आंसु के छीटे बनकर छलक जाती है तो जुट बोल रहा है मुझसे नहीं डैरी, आप इने तो कहा था किस जिन्दगी एक बाजी है कोई जीतता है तो कोई हारता है मगर इस बाजी में जीत भी मेरी हुई है और हार भी यह वेली, तो लहन की तरह सजाई जाएगी शेनाय बजेंगी बारात निकलेंगी तो लोग कहेंगे किस धूम से निकली है राजीव वर्मा के बेटी की बारात अमन की बारात अमन की बारात? हा मा अमन हमारे अहसानाप का बदला चुकाना चाहता था असल मैं पूजा सागर से प्यार करती है और अमन ही सागर है और मेरा के मैं तो अरे यार तो तो मुझे नहीं से तुझ पर बिटा, I am proud of you. मुझे भी. अमन्ट? अकाश, तु यह कैसे? पुजा को लाया हूँ, उसके साजन से मिलाने. आहा आहा! आहा आहा! मुझे भी. कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो बहुत प्यार खरते हैं तुमको सिर्म बहुत प्यार खरते हैं तुमको सिर्म बहुत प्यार करते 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 हैं तुमको सिर्म